हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का डाउटनेट पर और हम है आपके लेकर क्या है एक और नाया वंशॉट आफ चाप्टर कंट्रोल और कॉडिनेशन बहुत ज्यादा टाइम से डिमांड हो रही थी चाप्टर की एन हमने जो पहले वंशॉट जाले थे तो उसमें कुछ ब से जल्दी समझ मां जाते हैं अब हमारे जो यह दोने चाप्टर से थोड़े से एक परसंट कहेंगे जादा नहीं कहेंगे क्योंकि हम बहुत असान तरीके से पढ़ाएंगे आपको थोड़े से मतलब मुश्किल है तो इनको समझते में हो सकता है प्राबलम है लेकिन हम कोश के अंदर adjust कर लेना हो सकता है दो चार दिन में हम ठीक हो जाए उसकी बाद क्या करते हैं फिर बाकी का जो एक दो वन शोट बचे है उसमें ठीक हो जाएगा मामला बटाइल ट्राय मैं बेस्ट कि आपको जड़ा फील नहों कि एनरजी की थोड़ी कमी है या मलब requirement और वह है अलाइव यह हम लोग life process वाले चैप्टर के अंदर भी पढ़ते हैं कि अगर कोई चीज मूफ कर रही है डाट मींस की डैट तिंग इस अलाइव अच्छा अब बूफ करने का मतलब यह नहीं कि उड़ती भी पन्नी को बोल दो जो हम उड़ती जा रही है कि वो भी अल मूविंग का मतलब यहां पर क्या है कि खुद से मूवमेंट जब हो तो ऐसे organism को हम क्या कहते हैं अलाइव कहते हैं अब यह जो मूवमेंट है वो दो वज़ा से हो सकता है पहली वज़ा जो है वो है ग्रोथ ठीक है और दूसरी वज़ा क्या है अब उसके बार में भी बात क करेंगे अब जैसे कि पात यहां पर देखेंगर कोई प्लांट हमारा जर्मिनेट करता है हम प्लांट को कहते हैं कि वह अलाइव यह लिविंग है क्यों कहते हैं क्योंकि उसके अंदर होता है मूवमेंट यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप लोगों को प्लांट के इस सीड के अंदर मूवमेंट दिख रहा होगा ठीक है बट अगर मैं इसको पॉस कर दूँ यानि कि अगर मैं इसकी ग्रोथ को रोग दूँ ठीक है अगर मैं इसकी ग्रोथ को यहां पर रोग देता हूं यहां पर चलो एक और आगे कर देते हैं ठीक है अब मैंने इसको यहां पर रोक दिया है याने कि ग्रोथ को रोक दिया है तो क्या यहां पर मुवमेंट दिखाई दे रहा है आप कहेंगे नहीं भही या नहीं दिखाई दे रहा है तो हम कह सकते हैं कि कहीं न कहीं एक तरीके का जो बूबमेंट होता है and it is because of your result of उसकी बाएर में बात करते हैं देखो अब यहां पर क्या बोला गया कि बट इफ इस ग्रोफ वर टूबी फॉफ तो अगर उसकी ग्रोफ स्टॉप कर देते हैं तो जो है उनीक हो इस चाप्टर में हम लोगों को जानना है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप लोगों को एक प्लांट जो है यह ग्रोग करता दिखाई दे रहा है बट अगर मैं इसको ऐसे पॉस्ट कर दूँ जिसकी ग्रोथ को रोग दूँ तो इसके अंदर कोई की भी मूवमेंट नहीं हो रहा है ठीक है बहुत बढ़िया अराम से पढ़ेंगे यह चाप्टर का इंट्रोडक्शन है अब इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं मैं आपका यहां पर बेस बिल्ड करने की कोशिश कर रहा हूं ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं यह तो सवाल है कि यह कैसे हो रहा है इसी के बारे में हम बात करेंगे तो देखो living organism जो होते हैं यानि कि जीवित प्रानी ओहां जी जीवित प्रानी जो होते हैं हमारे living organisms वो क्या करते हैं react करते हैं and respond करते हैं to change in environment around them जब हमारे आसपास environment चेंज होता है तो हम उसके खिलाफ react कर करते हैं respond करते हैं example के तौर पर मान लीजे कि आपकी crush जो आपसे बात करना भी पसंद नहीं करती थी वह आपको बोले कि आप क्या कहते हैं हमारे साथ मुमस खाने चलेंगे तो आपके दिल में क्या कहते हैं तिकलिया उड़ने लग जाएंगी आसपास जो है मतलब महौल इंडे क्राया कर दो के शींगा मतलब यह नहीं कि मुव्मेंट यह रियक्शन का मतलब यह नहीं कि फिसिकल मुव्मेट अगर आपके बिहेवियूर में भी कई चेंज आ रहा है डैट इस ऑular reaction ठीक है आपने किसी को मतलब कोई ऐसा भगवान ना करे कभी किसे के साथ हो लेक लेकिन इन्दी बैढ़ करके क्या करोगे रो गय है तो ये सारा हमारा फूर्चेंट के लिए इसरे Boss के लिए हमारी बॉडिक अन्दर बहुत टिश्यूंट होते हैं और गयंस होते हैं तो उसी के बारे में भी हम बात करेंगे अब जिसे यहां पर देख सकते हैं चोटु बच्चा है हमारा यह गूल गूं रहा है यह या कह सकते हैं jsut गोल गूम रहा है और उसके रिस्पॉंस में वो बेबी जो है वो गोल गूम रहा है कभी किसी पार्क में आप चले गए या आप पोचिंग सेंटर में बैठे हैं किसी कैफे में बैठे हैं आपको सुंदर कन्या ने हसके देख लिया ओहो यह आपके दिल का कुछ इस तरीके का हाल होता होगा है और आप मतलब वहां पर गए थो तो किताब पढ़ने लेकिन अब आप कुछ और ही पढ़ रहे हैं तो यह एक तरीके का क्या है रियाक्शन है हमारी जो सुंदर कन्या थी इन्होंने प्यारी सी स्माइल पास करी ठीक है और उस प्यारी सी स्माइल के चक्कर जो चेंजिस होते हैं इन्वार्मेंट के अंदर जिसको खिलाफ हम रिस्पॉंड करते हैं या रियाक्ट करते हैं इन चेंजिस को हम कहते हैं क्या इन चेंजिस को हम बोलते हैं stimuli इसको क्या कहते है stimuli stimuli क्या है change in environment कोई भी ऐसा change जिसके खिलाफ हम respond करें या यह act करें उसको हम क्या कहते है stimuli कहते हैं ठीक है या आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि anything that brings anything that brings physical and behavior change कैसा change physical and behavior change behavioral change किसके अंदर organism के अंदर ठीक है यह कोई भी ऐसे चीज़ जो हमारी body के अंदर physical या behavior change लेकर क्या है उसको हम stimuli कहते हैं आपने बहुत बारी अपनी माता जी को या मम्मी जी को देखा होगा कि वह कभी सीरियल देखकर के रो रही है ठीक है अब रही होती है तो फिर वह क्या है देखो वह सीरियल वह इमेज जो है वह पिच्चर जो है उनके लिए वह एक स्टिमलाय है क्योंकि उसकी वज़े से वह रही है अपने गरम चीज़ पर हाथ रग दिया आपने फटाक से हटा ता दिया तो जो गरम चीज़ है आपके लिए क्या है आपने किसी सुन्दर कन्या को देखा आप उनके आखों में खो गई वह आपके लिए क्या है आपने किसी कुत्ते को छेड़ दिया वह आपके पीछे भाग रहा है वह उसका भॉकना और आपके पीशे भागना एक तरीकी का क्या है स्टिमलाय है ठीक है स्टिमलाय इस एनिफिंग जो ट्रिगर करती है हमारी बॉ स्टाइल के बातरते हं एजुईजरी इन फार्म ओक रॉम और मॉवमेंट मेरins वह एक्स्परिमेंटत करें घर पर तो बिलकूल ना करें और घर के इंदर आग लगा दी तो मम्न फिर यो आपकी लगाएंगी यह मम्मी आपके कहां कहां लगाएंगे आपको पता ही है तो यह भी एक तरीके का क्या है और जो यह मतलब जो हमारे साइंटिस्ट कर रहा है एक तरीके का रियाक्शन है अच्छा जी और आपने कभी-कभी देखा होगा बहुत सरे लोग जो है अपने नीका के कहते हैं वो सब्सक्राइक करता है तो वह सनलाइट है कहां थे जो ब wij मतलब जब शारू खान का से बन्ड करता है तो वह ich अलो हिरोयनों के लिए stimuli होता है कि मतलब हिरोयना सुरुका जाता नहीं है और उनके मतलब आ करके वह मतलब बाकी कर्तों में कहानी पड़ता ही है ज्यादर डिटेल में हम जाएंगे नहीं तो ये जो बंदा है या ये जो फरसन है आक से दूर भागा पास सोडी न गया इसका best इंटरस्ट या best कैसा क्या सकता है और यह आक से दूर ही आए तो हम हमेशा react और करते हैं उस इंटरस्ट में जो हमारे लिए best होता है विचे इन बेस्ट इंट्रस्ट आफ आर बाड़ी दर याक्शन विच वे गिव तू स्टुमिलस इंवाल्व मैंनी ओर गन्स आफ आर बाड़ी जो हम स्टुमिलस के खिलाफ रियक्शन देते हैं उसके अंदर बहुत सारे organs जो हैं वह involved होते हैं ठीक है मैंने पहले ही काया कि मेरा गला है बहुत ज़्यादा खराब तो मैं तेज बोलूँगा तो मुझे खासी होगी और धीर शायद मैं बोलूँगा तो आपको लगेगा कि भाईया की बैटरी डाउन है तो डाउन तो देको सही में है मैं कोशिश कर थोड़ा सा अपने आपको अब ग्रेड करने की सो थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए और कुछ नहीं बस आपको बाते समझनी आनी चाहिए ठीक है जो भी हाँ पे लिखी है जो भी हम समझा रहे है और आपको परिशानी नहीं होगी ओके सब एक्जाम्पल के तौर पर देखिए अच्छा जी स्टिमला है अब उस स्टिमला के खिलाफ अप रिस्पॉंस देंगे रिस्पॉंस देंगे आने कि वहां से हाथ अटाएंगे उस गरम चीज़ से हाथ अटाएंगे तो अब इस रिस्पॉंस के अंदर कितने सारे और्गेंस इंवाल्ड है आपका हाथ इंवाल् से और मसल्स मगरा का भींवालमेंट हैं वोग हम कंट कर सकते हैं नीडिते舞 के पार्टी आ जाएंगे ठीक सॉट थी स्लूर कॉछ कोड्ल से बंढ़ से मैनेर में काम करना सकी यहीु आपस में पयार से में काम करना पड़ेगा और हम यही देखेंगे कि हमारीsey का कोडिनेशन जो है किस तरीके से होता है एक और बहुत ही अच्छा एक्जामपल है वह आपको एक्जामपल हम दे देते हैं तो हेड़फोन वार्निंग है पहले लगा लिजे ठीक है तो मैंने का था आपको पहले भी कि हमारी क्लास के दो बॉपलर करेक्टर से एक है राहूल औ पढ़ने में हेल्प करेंगे तो यहां पर है राहूल और यहां पर है हमारी छी के सब्सक्राइब अच्छा 血 है यहंट वहाइदो काफी मतलब एक दूसरे को अच्छे दोस्त बनाना चाहते हैं राहुल के दोस्त है है कि यहाँ पर ऊपर अपनी बात पहुचाdag तो इनको में लिंखकर कर कर देते हैं आज के राहूल ने लिखा एक खत अब वो खत उन्होंने अपने दोस्त को दिया ठीक है अब इनके दोस्त ने रिंकी की दोस्त के साथ planning करी कि भाई इस सेम टाइम पर आ करके मिलेंगे तो उन्होंने उनको ये letter दे दिया और रिंकी की दोस्त ने एक पर्टिकुलर टाइम पर जो लेटर है वो रिंकी तक डिलिवर कर दिया ठीक है तो बात शुरुवात खांस होई थी राहूल से शुरुवात होई थी और बात खतम कहां पर यह रिंकी पर खतम हो रही है तो यहाँ पर चार लोग है और चारों ने काॉडिनेशन से काम करा है उसी तरीके से हमारे ओर्गिनस भी वर्क करते है इन अप्राफर कौडिनेशन की जरूरत है जिसे कि आप यहां पर कॉडिनेशन देख रहे हैं और यह मत समझ ले ना कि मैं तुमको किसी सीज़ का आइडिया दे रहा हूं ठीक है करना नहीं ऐसा एक एक्जामपल दिया है चोटा सा समाझा चाहा कॉडिनेशन समझाने के लिए और कॉडिनेशन की इंपॉर्टेंट होता है ठीक है प्रत्रचलबाद में बदनाम कर रहे हो कि हमें तो वे ने भाईया ने बोला था तो लिए हम नहीं बोल रहे हैं यहां पर आगे बात लिखी हुई है तो यह जरूरी है कि हमारे जतने भी concerned किसी एक्स रिस्पॉंस को करने के लिए उनको सिस्टमाटिक मैनर में वर्क करना ज़रूरी है तभी एक रिक्वाइड रियाक्शन यह जो हम चाहते हैं वह हम प्रड्यूस कर सकते हैं यह भी चाप्टर का इंट्रोड़क्शन ही चल रहा है और यहां पर एक और बात देख लेते हैं इन अदर वोर्ड्स दवेरियस ओर्केंज शुड को परेट विद वन अनदर तो परवाइड प्रॉपर रियाक्शन तो दस्टिमिलस सो दिफ्रेंट ओर्गेंज वह हैं उनको वर्क करना पड़ेगा आपस में कोपरेट करना पड़ेगा ताकि वह एक प्रॉपर रिस्पॉंस प्रवाइड कर सकें टूआ स्टिमिलस ओके जी दा वर्किंग तोगेधर अफ वेडियस ओर्गेंज अफ एन और्गानिजम इन सिस्टेमाटिक मैनर तो आस्टू पर्डूजर डिजाइड रिस्पॉंस इन रिस्पॉंस सॉरी डिजाइड रियाक्शन इन रिस्पॉंस तो दिस्टिमिलस उसकों कहते है कोडिनेशन कहते हैं ओके चले जी आगे बढ़ते हैं सो यह जो हमारी बॉड़ी का एक साथ काम करना होता है ओके जो हमारी बॉड़ी एक साथ काम कर रही है इन और टू पर्डूज अप्रॉपर रिस्पॉंस अगेंस पर्टिकुलर स्टू मिलाए उसी का कहते हैं कोडिनेशन इनीमल्स में कैसे होता है कोडिनेशन थोड़ा से कंपलेक्स है क्योंकी आपके पास औहर्गन होते हैं अब आपके पास नर्वस टीशू है अभी तक सुकन equivalent साइंस में पड़ भी चुके हैं प्लांट के पास ब्रेन नहीं है प्लांट के पास नर्वस टिशू नहीं है तो प्लांट के अंदर रिस्पॉंस वाली चीज़े जो होती है वह असान होती है एनिमल्स के थोड़ा कॉंपलेक्स होती है सबसे पहले मैं आप लोगों को कंट्रो दिखाएंगे तो यह मत सोचना है कि वीडियो के अंदर 3D इस वीडियो के अंदर 3D नहीं दिखाएंगे system created of nerve cell is termed as nervous system जिसे नरव से सिस्टम बनता है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम बोलते हैं नर्व सिस्टम जिसे कि यहां पे एक नियूरॉन है लेकिन यहां पर बहुत सारे नियूरॉंस ने मिल करके एक नेटरोग बना रहा है तो इस इस दी नर्वस सिस्टम ऑफ हाइड्रा हाइड्रा के बारे में आप लोग ने सुना होगा रेप्रडेक्शन होला चाप्टर हम लोग करी चुके हैं ठीक है बेडिंग व होता है नर्वस सिस्टम एज वैल एज हॉर्मोनल सिस्टम तो यह बहुत इंपॉर्टन बात है और इसी के आगे से यहीं से यहां से आपका जो चाप्टर है वो शुरू हो रहा है बटे कुछ इंपॉर्टन टॉम से यह भी में आपको समझाने है तो अभी तक हम बार-बार सिस्टम के इंदर नर्वस सिस्टम के नियूरोंज का बना है और हर्मोनल सिस्टम के थूप एच्छन ही के धुट हर्मोनल सिस्टम करते हैं रप यह बता-व देंगे यह सबसे पहले आते हैं अपर एमने आपको कहा था कि मैंने देफिनिशन इस तो यहां पर फिर से मैं definition दिखा रहा हूं कोई भी change in environment to which organism respond उसको कहते हैं stimulus कहते हैं stimulus एक kind of energy भी हो सकता है ठीक है जैसे की light हो गया sound हो गया smell भी हो सकता है taste भी हो सकता है heat भी हो सकता है mechanical pressure भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है कोई भी एक ऐसी चीज जो आपको या आपके खिल आपके अंदर मैंने लिखा ता ना physical या behavior change लेकर क्या है that is stimulus आप सो रहे हैं आपकी आखों पर गर मैं light मार दूँगा तो आपकी अचानक सनीन खुल जाएगी आपको किस ने मतलब प्यार से बोल दिया कि बबू अपने खाना खाया ओओ ऐसे करके आप इगल जाएंगे आपकी ममी ने कुछ राजमा चावल बना दिया है सुन्दर से प्यारे से इसकी smell आएगी मून पानी आने लग जाएगा खाने के बाद तो मतलब और एक्स्ट्रा भूग लग जाती है तो यह सब कुछ क्या है एक तरीके से स्ट्यूमलाय हैं इसके खिलाफ हमारी बॉड़ी फिजिकल या बिहेवियरली जैसा भी फील होगा हमारी बॉड़ी को रिस्पॉंस करेगी ठीक है जी बहुत खूब आगे बढ़ते हैं रिसेप्टर क्या होते हैं की हम कि हमारी बॉड़ी जो है वह स्ट्यूमलाय के खिलाफ करेगी रिस्पॉंस तो इस स्ट्यूमलाय को सब्स Spare औ हमारे आखों पर तो तो मेरी आख मतलब लाइट का जो स्ट्यूलेस से उसको कौन कैप्चर करेगा मेरी आखे कैप्चर कर रही है किसी ने मेरे को फोन पर बोला कि हाँ जी बेबी जी आप धिहान रखिए तो मेरे कानों ने उनको सुना वह इंफ्रमेशन मेरे दिमाग तिपास गई फिर मैं को रि होते हैं जो टेस्ट पता सकते हैं कि कड़वा है मीठा है कड़वा तो वैसे आजकल हर इंसान ही तो उमीद करते हैं कि आप किसी के जिंदगी में मतलब करेला ना बनके रजगोल्ला बन जाए या गुलाब जामुन बन जाए ठीक है सो हमारी बॉड़ी के अंदर जान हम कहते हैं रिसेप्टर ठीक है आजाएं यहां पर सो रिसेप्टर क्या है इस सेल और ग्रूप ऑफ सेल किसके अंदर होता है सेंस और के अंदर होता है ठीक है डाट इफ सेंसिटिव टू पर्टिकुलर टाइप आप स्टुमलाई अब एक्जाम्पाल के तौर पे मुन्न अब कि जो टंग के अपर इस वह प्रचुलक कर सकता है आप नांग बंद गर के कुछ ऊंग गे तो आपको अदर उस्टार है वह स्मेल डिके कर सकता है आपका आख के आखे आंडर लाइट कुल रिटेक कर سकते हैं आखंग बंद कर लोगे तो, कुछ दिखाई नहीं देगा क्योंकि receptors के पास आखही नहीं मतलब receptors के पास light नहीं जा रही है कानों के अंदर सुनने वाले sound vibration के receptors होते हैं कांढ बंद कर लो तूसां मतलब का vibration अंदर जाएगा ही नहीं कौन डिटेक करेगा कोहीं नहीं पाएगा तो receptors जो है वो cells है या group of cells जो present होते हैं sense organs के अंदर ठीक है और sensitive होते हैं तो particular type of receptors such as light हो गया sound smell taste heat pressure ठीक है यहां पर लोग सामने देख सकते हैं photo receptors होते हैं हमारी आखों के अंदर and they are sensitive to they are sensitive to light और देखने में help करते हैं phone receptors phone यानिकी sound ठीक है आगे नहीं भी देखना है वो function नहीं भी देखना तो भी चलेगा thermo receptors skin में present होते हैं जो हम मतलब कहके सकते हैं heat हो गया thermo temperature तो heat cold pressure वगरा भी कहते हैं sense कर सकते हैं olfactory receptors nose में present होते हैं जो smell को detect करते हैं और gustatory receptors यह हमारे tongue के अंदर present होते हैं जो taste को sense करते हैं तो major receptors हैं मैंने यहाँ पर mention करी दिये हैं बाकी और भी receptors हो है उसके लिए अभी पना important नहीं है यह major receptors आपको brief में मतलब बताने से तो मैंने आपको बता दिये ठीक है क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे है आइस वाले सिंग येर वाले hearing में थर्मो वाले touch and cold touch heater cold and nose वाले smell टंग वाला टेस्ट ओके जी आ गया होता है response response क्या होता है reaction of our body to particular stimulus that is known as response example जब हम कभी कच अच्छी जोगों सुंगते हैं तो हमारा nervous system इसम् so brain जो हमारा वहीं त película क्या है manager है चछे हमारी पूरी बाड़ी को कि कहते हैं control कर रहा है उसको मैं ऐसे शूरू करता हो कि हमारा जो nervous system है उसके अंदर होता है brain उसके अंदर होता है spinal cord टेक हैं सो यहां पर देख सकते है brain होता है spinal cord होता है and huge network of nerve होता है जो spread करता है throughout the body जो पूरी body के अंदर पहला होता है तो इसका एक बड़ी मैं animation जो है आप लोगों को दिखाना चाहूंगा कि कैसे हमारा brain है क्या spinal cord है फिर वो अपना जो पूरा का पूरा network है of nerves वो दिखाना बचाहूंगा मैं आप लोगों को ठीक है उसके बाद मैं आपको neurons के बार में बताऊंगा types of neurons भी बताऊंगा लेकिन एक चीज और मैं बता दू पहले ही ठीक है कहां गये हमारे आगे है लोगों को आने में टाइम लगेगा बट मैं आपको एनिमेशन में क्लियर कर दूँगा ठीक है तो एक बड़ी मैं आप लोगों को एनिमेशन पर लेकर कर आता हूं फिर वापिस से हम लोग अपनी प्रेजेंटेशन के उपर आएंगे चले जी ओके यहां पर आपके सामने एनिमेशन है इस एनिमेशन में आपको यहां पर एक हुमन बॉड़ी दिख रही है ज्यादा कुछ के अंदर दिखनी रहा होगा ठीक है बट जो में चीज में को आपको दिखानी है यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको दिख रहा है यहां पर ठीक है यहाँ पर आपको brain दिख रहा है बहुत अच्छ तरीके से ब्रेन से आप देख रहे हैं कि यलो किलर की पत्ली पत्ली कि कहते थ्रेडलेग्स श्क्टरस निकल रहे हैं दीज आर अपनी नर्व्स क्या है यह नर्व्स हैं ब्लेड वैसल्स में और नर्व्स में फर्क होता है तो यह हमारी नर्व्स है यह सिगनल कैच करती है सिगनल डिटेक्ट करती है और इसको ट्रांस्मिट करती है ओके ब्रेंस अगर आप देखेंगे तो सेंटर में आपको एक ठिक सा ठिक सा य ही और पार्ट में एक होता है अगर हम बात करें हमारा जो नर्वस सिस्टम है बेसीकली वो दो पार्ट में एक होता है मेरा सेंट्रल नर्वस इस्टम जिसकों कहते हैं cns एक होता है मारा क्या central nervous system जिसको क्या कहते है cns ठीक है अच्छा central nervous system में आता है मारा brain and spinal cord brain और spinal cord central nervous system क्यों कहते हैं इसको यह बात समझना भी काफी important है क्योंकि यह body के centre में present होते हैं यह लिखो brain जो है centre में है यहाँ पर और स्पानिल कोड जो है यह भी कहांपे है यह भी Center में है क्योंकि यह बावुदि प्लीज मतलब ध्यां से सुनना है मैं चाहते हैं कि कोई भी confusion रहे इसलिए कि आप को इसके संजहा रहा हूं क्योंकि बॉडि के Center में है इसलिए संस्टरल नर्वर्स सिस्टम बाकी की से निकल रही है तो जो पोशन जो पोशन नर्वस सिस्टम का सेंटर से बाहर की तरफ होता है यानि कि यहां पे आतलब हातों में पैरों में चेस्ट वाली रीजन में ठीक है साइड में साइट्स में बॉडी के साइट्स में जो पोशन होता है उसको हम कहते हैं पैरिफ्रल नर पर सिस्टम सब्सक्ब्राइए ऑप लोगों को आराम से समझाने की कौशिश कर रहाओ मैंश आता नहीं कि कोई भी कन्फूजन हो इसलिए बहुत ही आराम से समझा रहा हूं यह कन पैरिफरल नर्वस स सिस्टम बाहर की तरफ जो बोडि के सैंटर में कोई कोई सिस्टम में क्या आती है सारी की सारी नर्फ जो ब्रेन से निकल रही होती है ठीक है सो जो नर्फ होती है जो ब्रेन से निकल रही होती है वह हमारा बनाती है पैरिफरल नर्फ सिस्टम उमीद है कि आप मेरी बाते थोड़ा समझ पा रहे होंगे ओके अभी मैं आपको ब्रेन का और भी लाइबरेट सक्च जो है अच्छे तरीके से समझाऊंगा आगे देख लेते हैं कि पार्ट्स वगरा जो है हम लोग देख लेते हैं ताकि आपको पार्ट्स की बारे में थोड़ा पता लग जाए एक मिट रुकिए अच्छा कि यहां पर देख सकते हैं हमारा ब्रीन है ब्रें पर में एक इंपर अपर नहीं है उसको भी हम दिसकश करेंगे एक बात में यहां पे पहले बता दूँ ब्रेंस से अगर आप देखेंगे तो कुछ नर्व स्वे हमारी वो ब्रेन से निकल रही है डिरेक्ली कुछ नर्व स्वे हैं वो ब्रेन से निकल रही है उसको हम कहते हैं क्रैनियल नर्व क्या कहते हैं क्रैनियल नर्व जो नर्व हमारी कहां से निकलती है इसको नोट कर लेना साइड में आज रफ वर्क या रफ में क्लाइन ड्रॉकर के नोट कर लेना जो नर्व सॉरी हाँ जी जो नर्व हमारी कहां से निकलती है जो नर्व निकलती है ब्रेन से उसको हम क्या कहते हैं उसको कहते हैं क्रैनियल नर्व क्रैनियल नर्व ठीक है जो नर्व निकलती है हमारी कहां से spinal cord से ठीक है spinal cord से उसकों कहते है spinal nerves और यह cranial nerve और spinal nerve जो होती है यही क्या बनाती है यही बनाती है peripheral nervous system क्योंकि brain और spinal cord तो हमारा central nervous system है ब्रेन और spinal cord तो हमारा क्या है central nervous system है और बाकी जो उन से निकल रही है वो बनाती है क्या peripheral nervous system ठीक है ज्यादा डिटेल में जाना नहीं है क्योंकि आपके NCRT के अंदर भी ज्यादा डिटेल में बात करी गई नहीं है अच्छा बच्चे हो सकता है पूछ रहों कि भईया नहीं क्या होता है क्या यह blood vessels की तरह है नहीं nerves जो है बेटा जी वो बना है किसे neurons से बना है नियूरॉन का जो बंडल होता है ठीक है नियूरॉन का जो बंडल होता है उससे बनता है हमारा क्या नर।ए अभी मैं आपको दिखाऊंगा भी निभान के बार में बात करते हैं तक पूरा को आप सन्ठा ये नर्वय सिस्टम् रहे हैं इस मेड़ पाभ oppressed ये पूरा का पूरा किससे बना है नियूरण से बना है तो नियूरा, ये तरीके से साथ डिसकाश करूगा कोई जलब वाजी नहीं करनी है बहुत औराम से पढ़ना है ताकि ठीक है वापिस से आते हैं परी प्रेजेंटेशन के उपर चलिए ओके जी सो अब वापिस से एक बड़ी यहां पर चीज़े देखते हैं ठीक है नर्वस सिस्टम है क्या और यहां से समझनी की कोशिश करते हैं नर्वस सिस्टम कॉडिनेट्स एंड कंट्रोल वीरियस अक्टिविटीज ऑफ आवर बॉड़ी लाइक आर एक्शन्स ठीक है जो भी आपके एक्शन्स है चाहे वो कहली जी रीडिंग हो गया राइटिंग हो गया जो भी आक्शन्स है थिं मारें ना आता है किसी को देख करके प्यार आता है मतलब समिझ आ हमेशा है और याम कौन को कंट्रोल करता है दूसरी बाथ जैसे के लोग ने बोला कि किसी भी response के अंदर multiple organs का involvement होता है and they should work coordinatingly यह systematic manner में उनको काम करना पड़ता है so चीज का भी ध्यान कौन रखता है nervous system रखता है nervous system is like a manager it helps all other systems of our body to work together so it is a manager of our body जो सारे के सारे systems को manage कर रहा है कि अच्छा आप लोग ऐसे साथ में काम करेंगे तो एक आपका sorry मेरी तबेत बहुत ज़्यादा खराब है तो इसके लिए माफी चाहते हैं ठीक है हां वापीस से आते हैं nervous system जो है एक manager है so वह आपकी body के organs के बीच में क्या करवा रहा है कोडिनेशन करवा रहा है कि आप पहले ऐसा करिए इस वाले और उसको बोल रहा है कि आप पहले ऐसे करें फिर दूसरे और और इसा करिए फिर तीस और और इसा करिए तो एक सिस्टम जो है हमारा वो क्या कर रहा है information को receive कर रहा है उसको interpreted कर रहा है और प्रसेस कर रहा है और उसके accordingly फिर वो response कर रहा है ओके ठीक है अब इसके अंदर होता है brain and spinal cord और huge network of nerve that are spread throughout the body जैसे कि मैं आपको animation के अंदर दिखाये था कि brain था spinal cord था और huge network था किसका nerves का जो पूरी body के अंदर फैला हुआ था ओके अब अगर हम human nervous system की बात करें तो it is made up of a cell जिसको कहते हैं क्या neuron और nerve cell तो एक किसका बना है it is made up of neuron या आप इसको कह सकते हैं nerve cell ओके जी ठीक है बहुत बढ़िया अब अगर आप इस neuron का structure समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि आप लोग न 9th class में भी पढ़ा था तो basic idea आपको देता हूं यह जो center वाला portion है इसको क्या कहते हैं cell body कहते हैं यहां पे उपर लिखा हुआ है ठीक है cell body के अंदर nucleus वगरा होता है neuron हमारे cell है बस हां उसकी shape वगरा अलग है structure वगरा अलग है normal cell की तरह नहीं दिखता बट यह एक cell ही है ओके cell body से आप लोगों को छोटी-छोटी extensions निकलती भी दिखाई दे रही है इस small extensions जो होती है इसको क्या कहते हैं डेंडराइट कहते हैं ठीक है डेंडराइट कहते हैं अच्छा exon जो है हमारा यहां पर देखा अब यह cell body से बहुत लंबा सा extension निकल रहा है उसको कहते हैं यह आप exon को यह भी कह सकते हैं कि longest extension of cell body longest extension of cell body जो होती है उसको कहते हैं exon कहते हैं exon के end पर होते हैं क्या exon terminals ठीक है exon terminals जिसको साइनप्टिक टर्मिनल्स भी कहते हैं और साइनप्टिक टर्मिनल्स ऐसे होते हैं लास्ट में जाकर करके अगर मैं इसको जूम करके दिखाऊ तो एक्जों जैसे जा रहा है ठीक है यहां पर ब्रांच हुआ और ब्रांच होकर करके लास्ट में ऐसे ठीक है ब्रांच होकर करके लास्ट में ऐसे बनाता है जिसकों कहते हैं साइनप्टिक टर्मिनल्स या exon terminals इसके अंदर हमारे क्या होते है जिसकों कहते हैं और अब बेसिक बात है बस exon ठीक है और रहां बात करें तो हर आचाब अगर बात करें तो phrases dois होता है मारा मोकर नीडर नीडरान का काम यूजिली रीफ्लेक्स एक्षम में होता है इसके बारे माँ भी रिफलेक्स एक्षम में बात करेंगा के व्यृते हैं है क्या सब्सक्रीय नीडर होता है sensory sensory neuron जो भी sensation feel होती है इनी नियूरोन की वज़े से feel होती है जो भी stimuli perceived होता है इनी neurons की वज़े परसीव होता है तो यह transmit करते हैं किसी भी impulse को from receptor towards central nervous system यह आप simple सी बात कह सकते है कि यह stimuli की जो information है stimuli की जो information है उसको लेकर के जाते हैं कहाँ पर उसको लेकर के जाते हैं central nervous system के पास यानिकी brain या spinal cord के पास क्योंकि अगर spinal cord में भी देंगे तो spinal cord is connected to brain तो वहां से ब्रेन में चली जाएगे तो ultimately brain भी जा रही है अब brain उसको interpret करेगा process करेगा अब process होने के बाद जब information वापिस आती जैसे example के तौर पर आपने किसी गरम तीच पर हाथ रखा तो आपके जो यहां पर skin पर thermoreceptors हैं वह उसको sense करेंगे वहां से stimuli start होगा तो यह जो stimuli receive कर रहा है यह जो मतलब information आर यह किसके थूर आएगी sensory neuron के थूर आएगी तो sensory neurons उसको लेकर कहेंगे कहाँ पर brain के पास अब brain information को और interpret कर लिया अब वह information भेजाएगा दूसर neurons के थूर वो जो neurons होते हैं उसको हम कहते हैं motor neurons जिन इन जिन neurons के थूर रिस्पॉंस जाता है यह कह सकते हैं जो neurons response करी करते हैं जो response करी करते हैं उसको हम कहते हैं motor neurons चुकि जाहिर सी बात है कि अगर आपने गरम सीच पर हाथ रखा तो आप अप अगे ऐसे हाथ का movement हो रहा है मसल का movement हो रहा है तो यह transmit करते हैं impulse को कहां से सेंटर नर्वस सिस्टम से मसल सेल के पास यानि कि ब्रेन से ब्रेन ने उसको रिस्पॉंड कर लिया वहां से information को यह ले करके जाते हैं कहां पर हमारे मसल सेल के पास अब वह कोई भी साल हो सकता है जैसे ग्जांपल के तोरह पे कोई मतलब चीज देखी आपको रोना आ रहा है अब रोने में थोड़ी ना मसल इंवाल्ड है लेकिन रोने में क्या इंवाल्ड है आपकी आखों के अंदर जो ग्लैंट्स प्रेजेंट है टीर ग्लैंट्स ठीक है वहां पर वह स्टिमलेट हो जाते हैं कह सकते हैं उनको रिस्पॉंस भीजएगा टीर ग्लैंट्स के पास जिसकी वैसे आप रोपाएंगे और ब्रेन थोड़ा उस इंफ्रमेशन को प्रोसेस करेगा तो आपको थोड़ा दुख भी फील करवाएगा ठीक है तो जो रिस्पॉंस करी करते हैं मैं हमेशा कहता हूं कि सिर्फ मसल के प रिले नियूरों मो सविल्राइश को बालाइश को मदिखने को SODR मोसल्य स्पायन को प्रगों होते ये जो जो रिले नीयूरों सोते ती ness ये यूजरी क्या करते हैं रिफ्लेक्स एक्शन में पाय्टिसिपेट करते हैं अब यह reflex action क्या है क्या नहीं है आगे इसके बारे में पढ़ेंगे बट मैं आपको बता जाता हूं कि यूजिली हम बार बरी क्या बोल रहे हैं हम बार बरी बोल रहे हैं कि भाईया देखिए हमारा एक sensory neuron होगा ठीक है हम बार बरी क्या बोल रहे हैं हमारे पास एक sensory neuron है वह information को वो information को कैरी करेगा मीं इनफर्मेशन को कैरी करेगा ठीचिanki और कहां लेकर जायेगा वो लेकर कि जायेगा उसको ब्रेइन के पास ब्रेद कर जाएगा ठीक है अब चि gion स कि मोटर नियूरॉन स्के थूuckt्र के धू जो भी डिजाइड और के है ठीक हैी या कह सकते है faithful के लोइंड है वहां पे आजाएगा जो भी डियॉइड स्के पास रिस्पान्स आजाएगा भलिन उसको क्या करता है प्रुरस बारें इंटरफेट करता है जो भी सारी चाँया कंची क्छानु होती है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि information जो है वो सेंसरी नियोरोन से सेंसरी नियोरोन से जाती है कहां पे रिले नियोरोन फे ठीक है रिले नियोरोन से जाती है Ao directly motor neurons पे यह जो system है ठीक है यह जुस्टम है कब होता है जब हम लोगों को एक fast response रिस्पॉंस चाहिए होता है औहागा और उस response को हम कहते हैं reflex action कहते हैं तो बिसको डीटेल में देखेंगे इसका भी कहते हैं मैं animation वगरा दिखाऊंगा तो information for our environment is detected by specialized tips of some nerve cells specialized tips of some nerve cells असल में जो हमारी receptors होते हैं न वो receptors असल में कोई दूसरे cell नहीं है neurons ही है जो हम कहते हैं न receptors की stimuli को detect करेंगे वो हमारे neurons ही है और सम उसकी specialized tips असल में dendrite जो होता है neuron का वो receive करता है किसको stimuli को वो receive करता है किसको stimuli को ठीक है जिस भी receptor के अंदर होगा dendrite ही हमेशा stimuli को receive करता है कभी एक्जॉन receive नहीं करता है इस receptors are usually located in our sense organs जैसे कि हमारा ear हो गया nose हो गया tongue हो गया skin हो गया तो हमारे sense organs में present होते हैं सारे के सारे receptors और कैसे है वह भी neuron की बने हुए है वह भी neuron ही है ठीक है कोई दूसरा cell नहीं वह भी neuron है जैसे कि gustatory receptors जो होते हैं वह detect करते हैं taste while olfactory जो होते हैं वह detect करते हैं क्या smell तो यह सकते हैं specialized neural cells है ठीक है यह information को detect करते हैं यहां पर भी आप देख सकते हैं पतले पतले आपको dendrites यहां पर दिख रहूंगे ठीक है तो यहां पर भी मतलब सारे के को मिलेगा यह आप कह सकते हैं हर receptor जो है it is modification of neuron या neuron से ही बना है उसके अंदर आपको dendrites देखने को मिलते हैं जो information को receive करते हैं ओके अब information acquired at the end of dendritic टिप जैसे कि मैंने बोला dendrite के टिप पर मान लेता है अगर हमारा यह यहां पर cell body है यह हमारा exon है यहां से dendrites निकल रहे हैं ठीक है यहां से हमारे dendrites निकल रहे हैं अच्छा जी तो डेंडराइट के tip पर यहां से information को यहां से information को receive के जाता है यहां पर information को acquire के जाता है जो tips होते हैं यहां से information acquire करी जाती है ओके इट सेट्स ऑफ आफ यहां से chemical reaction that creates an electric impulse इस से शुरू क्या होता है है यह क्या चीज रिस्पॉंसिबल है for the chemical reaction वह मैं आपको बहुती प्यार से बहुती अच्छे तरीके से समझाना चाता हूं क्योंकि अगर आपने यह समझ लिया तो आपको clear हो जाएगा कि भई कैसे सारा का सारा काम हो रहा है आपकी किताब में नहीं दिया है नहीं आपकी किताब में बता गया है मैं चाहूं तो चीज को ना बता सकूं कोई दिक्कत नहीं आपको एक्जाम में त यह चुन करके यहां पर्ड Sich न पार जो कर रहा है यहां पर मारा था नियूरह नियुरोन की बाद कर ले और neuron के अंदर हमारे present होते है potassium cancel क्या present होते हैं एफ लग्र साइन्स अच्छा जी एक और बात ऐसा निये खिheiroन प्लस मेंथ अंदर नहीं होते हैं अंदर भी होते हैं लेकिन बाहर एने प्लस आइंस जाधा होते हैं तो इसी को अब इसी स्ट्रक्चर को मैं जूम करके बस आपको यहां पर ड्रॉ करके दिखाना चाहता हूं क्योंकि यह एक बड़ी समझ लोगे न तो मतलब मज़ा ही आ जाएगा और आपको भी काफी इंट् की तरफ क्या होता है के प्लस आइंस प्रेजन्ट होते हैं अंदर की तरफ क्या है के प्लस आइंस प्रेजन्ट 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 है यहां पे भी के प्लस आइंस एने प्लस यह बहुत ज़ादा होता है एने प्लस एने प्लस ठीक है यह बहुत ज़ादा होता है यह बहुत ज़ादा होता है ठीक है अच्छा अब अब बाहर चार्ज जादा पॉजिटिव है अंदर चार्ज पॉजिटिव है लेकिन कम पॉजिटिव है तो आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं जैसे चार्ज को क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं मेरे खाल से कूलम ठीक है सुमाल लेते हैं कि यहां पे प्लस टू क्यू चार्ज है कि बहुत प्लस 5Q चार्ज है तो बहार वाली साइड जादा पॉस्लिटिव है जादा पॉस्लिटिव है आपको ये भी पता भोगा कि अगर चार्ज difference होगा तो उसके बीच में क्या होता है मदब charge difference होगा तो potential difference होगा ठीक है अले charge अलग लग है ना जहां पर भी charge difference होता है वहां पर एक potential create होता है अच्छा चलूए नहीं जानना कोई दिक्कत नहीं आप लोगों कोने वैसे physics में electricity में पढ़ा होगा यह नहीं जानना कोई दिक्कत निया बट देख सकते हैं अंदर क्या है plus 2 q है बाहर 5 q है या आप मैं कह सकता हूं कि अंदर वाली side पे charge कम है तो कम charge है तो मैं अंदर वाली side को negative symbol से represent करता हूं और बाहर ज़ादा होता है कि और अंदर चार्ज जो है वो कम होता है अंदर चार्ज कम होता है मैं इसको negative एफ यहां पर ठीके यहां पर हमारे हमारे होते हैं100 सोड ये इनमीशन पर गरे astrology ने फिर मेंदस इने प्लिस जानल यहीप रहिकते हैं तीजिए और से इना को स्थेटेंग वो ऊपन हो जाते हैं अब pat reflect क viktigt वा अंदर आजाते हैं दिस इनर साइड दिस इनर साइड ठीक है एंड दिस इस दी आउटर साइड तो बाहर से बहुत सारे सोडियम आएंज होते हैं वह अंदर आ जाते हैं मैंने को पता स्पाइलिंग मैंने गलत लखी है तो अब उस वज़े से क्या होता है उस वज़े से यहां पे इस चुमलाय आया है उस जगा पर क्या होता है चार्ज हो जाता है क्योंकि बाहर से क्या कहते हैं पॉजटीव आइन्स हमारे अंदर आ गया है ठीक है बहुत सारे तो अब अंदर चार्ज यहां पर पॉजटीव हो जाता है अंदर यहां पर चार्ज पॉजटीव हो जाता है ठीक ह और बाहर negative हो जाता है लेकिन अभी भी आगे वाली side पे condition जो है वो same है अभी भी आगे वाली side पे क्या है condition जो है वो same है मतलब कि आगे side पे positive ही है यहाँ पे आगे यहाँ पे positive ही है ठीक है आगे यहाँ पे positive ही है है और अंदर यहां पर क्या है आगे हमली सैट पर कंडिशन से मिंध को अब यहां पर सकते हैं हैं हमारी बैटरी की बी बात करें तो बैटरी को भी फॉजड़िव नेगटिव करते है क्यों कि एक मैं चार्ट काम होता है तो एक पोटेंशल डिफेंट के रिए ठोंता है और उस पोटेंशल डिफेंट की वज़े से नेक्स स्टेप में क्या होता है हमारे सिगनल और आगे जाता है ठीक है तो अब क्या हो रहा है अब देखो मैं इसको ऐसे करता हूं अब हुआ क्या है बीच में इसको करता है यहां पे अब यह वाली साइट जो है जो हमारी नेक्स वाली साइट थी यह क्या हो जाएगी यह हो तो अब इस वाली जगह के सोढियम चैनल चोंहे वह ओपन हो गए और अगर आप यह वाली साइड देखेंगे यह वाली साइड और यह वाली साइड देखेंगे तो तो यह वाली साइड जो है अभी सेम ही है सेम इंदा सेंस कि यहां पर प्लस ही है यह भी नेगेटिव ही है अब यहां पर पॉजिटिव नेगेटिव हा रखा है यह आगे जाएगा इतनी दिर में जैसे यह आगे जाता है पीछे वाला खुद को या पीछे वाला एरिया जो हो लेकिन हमारा जो इंपल्स था यहां पर पहुच जाएगा तो शुरुवात कैसे होती है डेंडरेट से शुरुवात होती है डेंडरेट से हमारा जो सिगनल है वह जाता है पर किस पर एक्जॉन पर एक्जॉन से जाता है अब सवाल उठता है कि भाया फिर एक्जॉन टर्मिनल आ चुका है अब क्या होगा ठीक है अब नियूरॉन खतम हो गया है यहां पर अगर अगर से लेकर करके ब्रें तक सिर्फ एक ही नियूरान नहीं है नियूरान की लाइन है नियूरान से दूसरे नियूरान पर जो इलेक्ट्रिकल सिगनल है और कैसे नहीं जाएगा उमीद करते हैं यह बात आपको समझ में आ गई होगी एक बड़ी मैं फिर से रिपीट कर देता हूं यह आपके एक्जाम में और नियूरान के बहर चार्ज ज्यादा होता है तो हम कह सकते हैं नीयूरान की लाइन की लाइन जाता है जैसे ही टिप पे कोई भी stimulus आता है तो neuron की membrane में होते है sodium और potassium channels वो sodium और potassium channels open हो जाते हैं अब sodium ions भार से अंदर की तरफ आ जाते हैं sodium ions जोते हैं हमारे वो भार से अंदर की तरफ आ जाते हैं जिस कारण हमारा अंदर की तरफ charge अंक्रीज़ हो जाता है यहां बर रिवर्स हो चुके हैं टो अंदर की तरफ अगर देखें गें तो आप positive और negative situation ago ऑगे लिए सोडियम के और पटेक्श्म के चैनल्स को उपन कर देगा तो से उनको अपन कर देगा तो हमारा सिगनल है वह आगे कि तरफ ऐसे बढ़ता रहता है फो में टो से बोडी टुट एक्स-टार्मिनल और पीछे वाली साइड वापिस से दिरे-धिरे करेंकर नॉर्मल हो जाती है पीछे वाली साइड पे फिर से sodium और potassium gates की help से channels की help से ठीक है अपना जो transport कर देते हैं sodium score potassium को और पीछे वाली sites पर फिर से कहते हैं सब कुछ normal हो जाता है ताकि अगर दूसरा stimuli receive करना हो तो वो भी receive किया जा सके ओके जी बात समझ में आ गई है अब वापिस आते हैं चलो अब जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा ना उसका प्सेंस बनेगा इट सेट्स आफ चैमिकल रियक्शन डैट क्रियेट सने electrical impulse electrical impulse क्यों करेट हुई आप लोगों को समझ में आ चुका है impulse travel करती है from dendrite to cell body फिर उसके बाद exon फिर उसके बाद exon के end पे हमेशा याद रखना impulse है वह एक ही डिरेक्शन में travel करती है from dendrite to exon यह exonal end कभी उल्टा नहीं होगा है एड़ी एंड अफ exon electrical impulse sets of leads of some chemicals जिसकों कहते हैं numerotransmitter और होते हैं 여्क्सक्ग गर् launches बॉनिबटर उनोर नहुर्द करेंगे loans क्रेंशैस निय complexity करेंगे next에 नियूर्ण के साथ क्या करेंगे Cancer Bak яर यह क्या करेंगे चायज्श डिसबैलंस कैसे कर सकते हैं कैसे stronger सकते हैं अफेलेंइंस का मोता है है बता जब IMPORTS आया था यचवा आया था तो छाफ हडिस्बैलस हो गया था अंदर नेगेटिव इस किस वज़ीश हुआ था हाँ सोडियम और प्रटाश्यूम चैनल उसको ओपन कर देते हैं तो फिर नेच्ट वाले नियूरॉन के अंदर भी अंदर पॉसी तरीके से जैसे यहां पे हम लोगा नहें देखा से उसी तरीके से नेक्स वाले नियूरॉन में भी अपना इंपल्स आगे ट्रावल करता जाता है एक्जान तक ठीक है फिर एक्जान पर फिर से हमारा नियोड ट्रांस्पेटर रिलीज होगा और एक्षे करते करते ब्रें तक पहुचा देते हैं चलिए जी सो इस सकते हैं कि माल defa यहाँ एक नियोरॉन है है ढिक है यहां कि कि मनें अरा निखल रहा है यहां आने सान्म थर्मिनल या सानेप्र न शयुक्त टं क invariिनल revenue थेकर है यहां पर हमारा फिर दूसरा neuron का जो काफी मतलब हिलता है वहाँ पे खड़वने का लोगों का काफी मजा आता है ठीक है तो जो बीच वाला पॉश्चन अधू कहते हैं जंक्षन ऑफ टू कह सकते हैं कंपार्टमेंट जंक्षन उसी तरीके से जो दो नियुरॉंस की बीच में पॉश्चन होता है ठीक है उसको नेक्स नियुरॉंस और फिर वो इंपल्स रहें ट्रैवल करती जाती है और सिमिलर साइनप्स फाइनली अलाउस डिलिवरी ऑफ सच इंपल्स फ्रॉम नियुरॉंस तो अब होता क्या यह ब्रेन तक पहुँँ गई अब ब्रेन से जो नियूरॉंस आ रहे हैं तो ब्रेन भी यही करता है जो मोटर नियूरॉंस और सेम तरीके से वह हमारे मसल्स के पास आता है और अब उस तरीके से रिस्पॉंड करते हैं ठीक है तो अमीद करते हैं कि यहां तक आप लोगों को बात समझ मां गई है एक बारी एक एनिमेशन देख लीजिए उसके बाद हम फिर आगे बढ़ेंगे रीफ्लेक्स सेक्षन के उपर और उसको भी मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से एनिमेशन के हेल्प से समझा दोंगा ओके जी चल तो यहां पर आपके सामने एक एनिमेशन है इस एनिमेशन में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपके यहां पर दिखा कर चुके हैं अच्छा से लोंगेस अक्सेंशन निकलता है लोंगेस ऍडेंशन इसको म कहते हैं अध्य यहां गेos yen यहां पर अपको यहलो कोलर की कवरिंग दिख लिया ठीक है इए pen केवित्व ढुवाण जो होती है उसकंग कहते हैं मायiberशी शीज ओंश्या朗ों तसक्टे what this is mylene sheath क्या रोल होता है इसका अभी आपको मैं बताऊंगा उसके बारे में बट पहले समझ लो कि mylene sheath है अच्छा जी और exon के अगर end पर आएंगे तो यहां पर आपको देखने को मिलता है क्या exon terminals जो कि आपको हम पहले ही बता चुके हैं अपनी प्रेजेंटेशन के अंदर यहां पर होते हैं हमारे exon terminals सब किस तरीके से काम होता है किस तरीके से सारी शीज़े होती है जो भी हमारा रिसेप्टर होता है यह सेंस ओर्गन में जो भी हमारा रिसेप्टर होता है तो जो डेंड्राइट वाला पॉशन होता है इस सेंसेटिव यह डेंड्राइट वाला पॉशन उस स्टिमलाई को करता है रिसीव जब उस्टिमलाई को रिसीव करता है तो यहां पर देखिए जो को इसको हम उपर कर सकते हैं यह उपर हो नहीं रहा है यहां पर एक चीज दिखाना चाहरते हैं कि से इक लेकिन सवाल यह उठता है कि कैसे यह सारह का सारा जो मतलब इन्फरमेशन है वो ट्रांसफर होता है कि इस तरीके से सारी कि सारी चीज़े होती है तो इस आल दब मैटर आफ किसका आइंस का तार का सारा खेल किसका है आइंस का है अभी मैं आप लोगों को जरब संधाने की कोशिश करता हूं और आम से ठीक है यह देखो होता क्या है ना एक नॉमल केस अगर आप यहाँ झाँ पर देखेंगे तो हमारे एक्जौन की या किसकते हैं हमारे निरॉम की मेंबरेन है हमारे नीरोन की मेंबरेन के लोग सारे गेट होते हैं जैसे कि क्लोड़ोईड-ट대 हो गया प्मटाश्यम-गिट हो गया इसे पड़े होते हैं ठीके अब क्या है कि यहां पे अगर आप ध्यान से देखेंगे इसको थोड़ासा मैं पीछे कर दूं अभी हल्का असा हाँ इसको मैं अगर प्ले करों क्योंकि यह भी मेरे को आप लोगों को समझाना है बट मैं आप लोगों को यह दिखाना चाहरा हो कि किस तरीके सारी कहाणी शु थेकि बाहर की तरफ यह सोडियम आइंस यह बाहर की तरफ पॉजटिव चार्ज आप लोगों को ज़्यादा दिख रहा है अंदर की तरफ यहां पर आप देखेंगे आपको ग्रीन वाले आइंस में कम देख रहे हैं यह क्या है बाबू यह ना हमारे नियूरॉन की मेंबरेन ह वे हैं वो बहुत सारे दिख रहे हैं और आपको नीरान की मेंबरें के अंदर positive रहे हैं वो कम दिख रहे हैं तो आप ये भी कह सकते हैं कि नेच़ों है जो बाहर वाला portion है बाहर वाला side है वो थोड़ा ज्यादा positive पॉज़र है है डो वाला さईend कह करता हूं फिर से यह देखो अभी गेट बंध है बीच में से बंध दिख रहा है अभी ब्लू कोलर का बॉल आकर किसे अटाइस्ट होगा और इस गेट को खोल देगा जब इस गेट को खोल देगा तो बहार से जो सोडिया माइन्स होते हैं वह अंदर की तरफ आ जाते हैं क्योंकि अब पहले क्या था पहले एक्जामपल के तौर पर कैसे समझ लीजिए कि यहां पर नेगिटिव था बाहर पॉजिटिव था अब क्या हो गया है बाहर नेगिटिव हो गया अंदर पॉजिटिव हो रहा है क्योंकि धिरे-धिरे करके देखो कि तो सारे के सारे सारे स तरफ इखटे हो रहे हैं तो आप लोगों को बाहर थोड़े सूडियमेंस कम दिखेंगे यह तो चलो नीचे जा रहे हैं तो यहां पर देखने रहे पर लेकिन बाहर आप सूडियमेंस काम हो चुके हैं अब इससे हो क्या रहा है कि अंद्र वाली साइड जो है वह है कि पहले माल लेते हैं अपने एक्जोन की मेंब्रेन है तो बाहर क्या था पॉजिटीव था थोड़ा ज्यादा अंदर क्या था नेगेटिव था अब इस तरफ जब गेट खुले किस तरफ इस तरफ आप जब गेट खुले अच्छा यह पूरा ही कर देते पहले यहां पर नेगिटिव हो गया और सफ पॉजिटिव हो गया है लेकिन इस तरफ अभी अभी बिविगेट्स बंद है यहां पर हो गया और स्थ पॉजिटिव है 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 यहां से हमारा एक करेंट इस तरफ जाता है फिर इस तरफ केल खोलते हैं ठीक है फिर इस तरफ के Kenny ख़ wen यहाँ यहां पर झाल गया है तुछ शोडिया मंदर आझे थे कि तुछ पॉजिटिव हो गया और आगे क्या है अभी आगे से और पिछले वाली साइट फिर से कैसे चार नॉर्मल हो गई है तो आप हमारे शो exciting यहां से यहां पर जाता है तो इस तरह के से सब्हूरज के सकते हैं उस हमारा एक सिगनल इनिशेट होता है एंडरीट ए्ट पर कहां पर देंड्राइट इडरीक फिस कहां पर होता है यहां पर लोगों से सवाल पूछ लेते हैं कि एक सजब दूसरे नियूरं पे जाता है तो क्या होता है तो वह भी मैं आप लोग दिखा आया तो आप लोगों के हाँ पर दिख रहा होगा एक मिनिट एक हे इक मिनिट आप लोगों को हैं पर दिख रहा होगा यह हमारा exon terminal वाला portion है यह हमारा exon terminal वाला portion है प्लीज बाते ध्यान तो सुनेंगे अगर पूछ नहीं आ रहा होगा तो पीछे करके देख लेना अगर आपको पॉजिटिव नेगेटिव वाली कहानी समझ में नहीं आई है तो उसके लिपना परिशान मत होना क्योंकि मैं बस आपको यह समझाना चाह रहा हूं कि इस दी चार्ज जो नियूरॉन के अंदर चार्ज होता है बहार चार्ज होता है उस चार्ज के विज़े से एक इलेक्टिकल सिगनल शुरू होता है आप लोगों से नहीं पूछ जाएगा एक्जाम में की कैसे शुरू होता है क्या उसका रीजन है तो वहां पे मत जाना मैंने बस आपको हलका सा समझा दिया है ओके यह आप लोगों से पूछ जाएगा कि देखो जैसे हां पर हमारा इलेक्टिकल सिगनल आया तो एक्जों टर्मिनल्स में आप लोगों को यहां पर गोल गोल बॉल्स दिख रहे हैं उन बॉल्स के अंदर यहां पर आपको कुछ कैमिकल इस कैमिकल्स आर कॉल्ड वाट इस कैमिकल्स आर कॉल्ड नियूरो ट्रांस्मिटर इसको क्या कहते हैं यह जो नियूरो ट्रांस्मिटर होते हैं यह जो बीच में आपको नियूरों के बीच में जो गाप दिख रहा है उस गाप को क्रॉस करते हैं और यह जा करके दूसरे व वाले neurons कें दर भी सेब इलेक्ट्रिकल सिगनल जन रेट करते हैं तो हम लोगों से सवाल पूछ लिया जाता है कि डी एंड आफ पर फिर से शुरुवात करवाई किसकी इलेक्ट्रिकल सिंगनल की ठीक है और जो यह जो पॉशन होता है बिट्वीट जगाप होता है बेट्वीन टु नियूरॉन इस नो इस साइण हैं और यह थी जूव लोगों ने सीखी उसको फिर से रिवाइस कर लेते हैं ठीके जी शालिये बहुत बढ़िया ओके जी सो अब आते हैं हम लोग reflex section के उपर आप लोगों को animations देख करके अच्छा लग रहा होगा हम उमीद करते हैं और चीजे अच्छे तरीके से clear हो रही होंगी now reflex क्या है a word we use very commonly when we talk about यहां पे गुट को इसके लिए some sudden action in response to something in the environment ठीक है अचानक से जैसे किसी ने आपकी तरफ कुछ फेका आपने पकड़ लिया वहता है अपने दोस्त को क्या कहते है स्कूल में बैटके बाल चानक से दूसरे कर ली बोलता नहीं वह तेरे भाई के भी फ्लाइंग चपल आगए चल क्यों नहीं रहा है वीडियो और यार यह चल नहीं दा यार इतनी महानत से लगाया था इसको ठीक है कोई बात नहीं चलता तो क्या कर सकते हैं आप इमेजिन कर सकते हैं यह और रही है आपकी तरफ ओके सो उससे बज गए तो reflex actions काफी क्या क कभी करना नहीं है अचानक से पते चला अपने रीफ्लेक्स चेक करने के चक्कर में बस के आगे से एक दो मैंसे पीछे हट रहे हो करना नहीं है मतलब कहते हैं ऐसा ठीक है मresentने माओठ है है आपकी मुम में जो पानी आता है वे एक टरीक की का रीफ्लेक्स एक्शन ही है ठीक ही एक टरीकी में यह ह। होता है या किसी रस्ते से आप जा रहे होते हैं अचानक से कुछ अच्छी खुश्बू आ जाएगी आपके पानी ने लग जाएगा तो भी क्या है एक तरीके का reflex action ही है ओके सो यह सारी चीजें हमारी किसमें आती है reflex action में आती है अच्छा reflex action एक बहुती इंपोर्टेंट और बहुती बैनिफिशल पार्ट है यह बहुती बैनिफिशल एक्टिविटी है हीवन सिस्टम के लिए क्योंकि कभी-कभी हम लोगों को responses काफी सदन और फास सही होते हैं तो वहां पर हमारा reflex action जो है वो वर्क करता है सो इन अबब एक्जाम्पल्स वी डू सम्थिंग विदाउट थिंकिंग अबाउट और विदाउट फीलिंग इन कंट्रोल अफ आवर रियाक्शन ठेक है कभी ऐसे केस में जैसे कि अगर आप लोगों को अच्छी खुश्बू आ रही खाने के तो वहां से आपके मूंपान सच सिचुएशन ऐसी सिचुएशन में कंट्रोल अन कोडियेशन कैसे पॉसिबल है उसी के बारे में हम यहां पर जड़ा बात करते हैं और यहां पर मैंने ncrt की कुछ इमेज लगाई है इस ncrt की इमेज को भी स्टड़ी करते हैं उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे ठीक है एक बारे में देख लेता है एक सिंपल सा तरीका क्या हो सकता है कि उसके बारे में हम सोचे ठीक है हमारे थर्मो रिसेप्टर सो हैं उस इंफ्रमेशन को ब्रेन के पास लेकर के जाए बेन इसको प्रसस करें इंटरप्रेट करें उसके बाद motor neurons के थुरू वो बोले की हाथ हटा लिजे तो consciously उसके बारे में सोचें पेइन के बारे में and the possibility of getting burnt ठीक है and therefore move करें अपना हाथ ठीक है sorry an important question then is how long will it take us to think all this कितना समय लगेगा ठीक हमें यह सब सोचने में the answer depends on how we think हम किस तरीके से सोचते है किस तरीके से हमार ब्रेन प्रसस करता है उस पर depend करता है if nerve impulse are sent around the way we have talked about earlier then thinking is also likely to involve creation of such impulses ठीक है thinking a complex activity है so as it bound to involve a complicated interaction of many nerve impulses for many neurons from many neurons कहने का सीधा साथ मतलब यह है कि अगर आप एक simple way से यह जो अपना traditional way है ठीक है कि अपना impulse के through information जाएगा ब्रेन उसको प्रसस करेगा उसके बाद वो सोच बगरा के decide कर करा करके अपना response देगा अगर ऐसे response देंगे तो वह time बहुत जादा लग जाता है उस में and ultimately उस तक उस ताइम तक हमारा जो हाथ है वो जल जाएगा if this is the case that is no surprise that thinking tissue जो होगा in our body consists करता है dense network of integrately arranged neurons हमारी जो ब्रेन के अंदर thinking tissue कुछ नहीं है thinking tissues क्या है बस neurons का group है जो एक दूसरे के अंदर बहुत ज़्यादा कस के अरेंज हो रहे हैं thinking tissue कुछ भी नहीं है बस एक दूसरे के अंदर कस के अरेंज हो रहे हैं it sits in the forward end of the skull and receive करते हैं signal from all over the body ठीक है तो सकल के आगे वाला portion forward and जो होता है वहाँ पर अब यहाँ पर तुमको क्या पता लग रहा है कि thinking tissue जो है वहाँ पर present होता है हलाकि exam में पूछा नहीं जाता है यह ठीक है brain के अंदर हम आगे बाद भी करेंगे तुम्हापे हम बता देंगे कि thinking areas कौन से होता है कौन से नहीं होता है ठीक है so obviously in order to receive these signals this thinking part of the brain in skull must be connected to the nerves coming from various parts ठीक है similarly if this part of brain is to instruct muscles to move ठीक है nerve must carry the signal back to different parts of the body if all this is to be done when we touch a hot object it may take enough time for us to get burnt ठीक है simple सी कानी यहां पर ही कहना चाहरे थे कि अगर हमारा brain इतना सब कुछ सोचेगा इतना सब कुछ process करेगा तो हाथ उठाने से पहले हमारा हाथ तब तक तो जल भी जाएगा अभी क्यों होता है कि अगर आपको हलका सा हाथ ऐसे हलका टच भी होगे तो आप ऐसे कर लेते हैं मतलब मिली सेकंड्स में response आता है तो आपका हाथ आप कहेंगे भाया तबी भी तो जल तो जाते है अगर आप किसी गर्म पीच पर हाथ रख्यास अठाते तो थोड़ा सा तो मतलब रेड होई जाता है चाले वगर तो आई जाते हैं ठीक है वह थोड़ा सा जल रहा है मतलब एक तो क्या है कि आपको देखो feeling of pain फील होगा pain की feeling क्यों होगी क्योंकि reflex action में मतलब पूरा signal जाता उसके बाद brain के पास information जाती है तो feeling of pain तो होगा दूसरी बात अब pain हो रहा है या हाथ जला है थोड़ा सा तो वह तो मतलब चाले वगर तो पढ़ेंगे स्किन टाइम इस तो होगा लेकिन आप यह सोचो कि आपने milliseconds में अटाया तो आपका हाथ न जल गया अगर आप मतलब 2- आते तो मेरे ख्याल से हाथ का तंदूर बन जाता अगर किसी गरम तवे पर आप हाथ रखते हैं तो ठीक है सो रिफ्लेक्स एक्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट अक्टिविटी है हमारी बॉड़ी की अब सवाल यह उठता है कि रिफ्लेक्स एक्शन कैसे होता है तो उसके आपके सामने डिख रहे आप लोगों को यह अनिमेशन है रिफ्लेक्स एक्शन का रिफ्लेक्स एक्शन के बारे कि बात है मैं आपको बता दी है अब इसको अच्छे तरीके से हैं कि가지 से अन्दर और होता है इसको सूँङ करके अधर लिया आते हैं हम हां जी तेको रिफ्लेक्स एक्षन के आता सडन रिस्पॉंस अब यहां पर जो रिस्पॉंस हम शोग कर रहे हैं वो शोग कर रहे हैं आपको अचानक से कहीं से खील चुब गई तो यहां पर आपको देखो थोड़ा समय इसको ना वो करके भी ठीक है अप चुबी तो गुए क्या यहां पे एक मिनट थोड़ा सा अजो तरा हो गया यह देखो अगर आराथ यहां से देखते हैं तो हैं क syPeople यथा पर अगलே यहां पे ऑपने लगा ए और इसको हम और जूम कर सकते हैं थिक है और जूम हो जाएगा क्या यह और जूम हो गया है यह देख सकते हैं जहां पर कील चुब है यहां पर आपको डेंडराइट सा दिख रहा होगा structure यह देंडराइट जो होता है यहीं इंपल्स को रिसीव करता है जैसे कील चुपती है आपके यह जो नियूर्ण है डिस सेंसरी नियूर्ण क्योंकि यह information को करके लेके जा रहा है तो दिस इस इस जैसरी नियूर्ण ओके जैसे ही कील चुब है यहां पर हमारा इलेक्टिकल इंपल्स शुरू हुआ पिर आपको पता है कि वह ट्रैवल करता बाज आता है जाता है जाता है इसको छोटा कर देते हैं और ठीक है वो ट्रैवल करताब जाता है एंड वो ट्रैवल करते करते यहां पे देखेंगे अगर आप तो ट्रैवल करते करते आता है कहां पे spinal cord के पास यह travel कर रहा है यह आता है कहां पर spinal cord के पास ठीक है जी spinal cord से अगर आप देखेंगे तो spinal cord से signal जो है वापिस से मुड़ गया है और यह आ रहे कहां पर muscles के पास spinal cord में खासीज हो रही है अब वो खासीज क्या है वो भी मैं आपको दिखा जाता हूं अगर आप spinal cord को ध्यान से देखेंगे ठीक है मैं थोड़ा सा इधर आ जाता हूं ताकि आपको अच्छे तरीके से विजिबल हो जाए चालो जी एक मिनट हाँ तो अगर आप ज़्यान से यहां पर देखेंज है तो बीक में आपको लैन के निऊरों दिखाये देंगे दिख रहा है नहीं दिख रहे है परपल कलर यह जो यह क्या है हमारे रिले नियूरॉंस है रिले नियूरॉंस से इंपल्स जो थी या सिगनल जो था डिरेक्ली रिले नियूरॉंस की हेल्प से जो हमारा सिगनल था वो डिरेक्ली सेंसरी नियूरॉंस से मोटर नियूरॉंस पर चला गया है यह आप कहा सकते हैं रिले नियूरॉं और हम इतने को हाथ अटाना है तो उस अकॉर्डिंगली मसल्स रियाक करेंगे कहने का मतलब यह है जब हमारी बॉड़ी को सटन रिस्पॉंस चाहिए होता है तो हमारे ब्रेन के पास उतना टाइम नहीं होता है कि वह सोचे फिर उसके बाद क्या करना है क्या ना करना उसका एक या इस रिले नियूरॉंस से इस रिले नियूरॉंस से कुछ दूसरे नियूरॉंस भी करेक्टिड होंगे ठीक है अरे यार एक क्या हो रहा है इस रिले नियूरॉंस से कुछ दूसरे नियूरॉंस भी करेक्टिड होंगे जो कहां पर जाएंगे जो ब्रेन के पास जाएंग रिले नियूरोंस से दूसरे नियूरोंस भी connected होते हैं जो green के पास जाते हैं तभी जैसी आपको चानक से कील चुपती है ना या सूई चुपती हैं आप तो अठा लेते हैं लेकिन दर्द हल्का सीलब को हाथ अठाने के बाद दर्द फील होता है जैसी है पाँकर किसी गरम चीज पर रखते हैं में उसके बाद आपका हाथ जो है फिर लाल होता है या थी ऊपर 60 होते हैं यूँकि उस टाइम- ब्रैंट तो अब यहां पर थोड़ा सा कुछ काम ठीक ठाक करना पड़ेगा तो उसके बाद फिर आप लोगों के जो भी हाथ लाल हो जाते हैं या चाले पड़ते हैं तभी पड़ते हैं अब आप सोचेंगे कि भाईया अगर ब्रेन के इंवाल्मेंट होता तो क्या होता तो हम लोगों मैं रीड कर रहा था अधर किसी रिफ्लेक्स एक्शन में ब्रेन का इंवाल्मेंट होगा तो जैसे मैंने तवे पर हाथ रख रखा है मेरा हाथ रख्या रहेगा दो सेकंड तक वह इंफ्रमेशन जाएगी ब्रेन उसको प्रसेस करेगा जब तक मैं हाथ अटाओंगा मेरा हा इस सर्री मांठीरण defense कैसे करा रहा है आप अंग में और ने यृण देख लिया आप रने करेइं यहां पर रिफ्लेक्स atिछन को वर्क करते वे पॉल्ड रीफ्लेक्स आर्ख ओके चलिए बहुत बढ़िया आते हैं अब वापिस से अपने प्रेजंटेशन के उपड़ कि शुब करते हैं कि आपने एकष्ण का अनमेशन देख लिया होगा वहां PG 2 रे इस सिगनल को ड्य ट्रांसफर कर देते हैं मोटर नूरन के पास तो response या मतलब हमारी बॉड़ी के अंदर जो सेव्ड रिस्पॉंस होता है वो हमारी बॉड़ी शो करती है लेकिन मैं आपको यह भी बताया उस अनिमेशन के अंदर कि भाया देखिए कि हमारे जो सेंसरी सारी रिले न्यूरंस जो होते हैं भी सेंच्र नर्व सिस्तन निर्वस से हैं यह यानन की ब्रेन और स्पार्णल कोड के नीर्व से भी अग्शन चाने अक्शन इसके बाद धीर स्विड इंफ्रॉमेशन जो है उपर यतिओं न से है ठीक है और यह पहुचाना जरूरी भी है क्योंकि ब्रेन इस इंफ्रमेशन को स्टोर करके रिफ्लेक्स एक्षन को और फास्ट और और अच्छा करने की कोशिश करता रहता है ओके जी चालो बहुत बढ़िया सो रिफ्लेक्स एक्षन को अगर हम समझना चाहेंगे तो यहां पर उसको हम देख सकते हैं काफी असान तरीके से दिया गया है मतलब चलो महां पर हमारा क्या था ठीक है अगर आपने फ्लेम टच कर दिया तो क्या होगा हमारे हाटों में शिम्हां अब रिसेप्टर ट्रिंगर कर रोयकी कि नियोरक धाएंगा चाहां motor neuron पे motor neuron जो होगा उसको पास कर देगा muscle के पास ठीक है और finally हमारी muscle जो है contract करेंगे और अपना हाथ जो है पूल कर लेंगे हम होड़ प्लेट है जो भी object है महां से हम पूल कर लेंगे जो भी कहानी हम लोगों होने पड़ी है उस कहानी को यहां पर बया किया है कि मतलब कि और सिर्फ छे लाइनों में तो आप इसको एक्जाम में लिख करके आ सकते हैं reflex action के अंदर हमारा मतलब sudden response आता है अच्छा अब reflex action में जैसे कि हम लोग ने बोला कि भाई यहां पर spinal cord में लेकर गया या आपको लोगों को लग रहा होगा कि भाईया क्या reflex action में सिर्फ spinal cord involved होती है नहीं reflex action के अंदर हमारे brain इंवाल्ड होता है कुछ reflex actions brain के थूरू होते हैं कुछ reflex actions spinal cord के कहते हैं cerebral reflexes so cerebral reflexes occur करते हैं in the organs present in head region because these organs are directly connected to the brain so हमारे head वाले जो organs जैसे की आखो ने कुछ मतलब देखा शौक हो गई तो मतलब कुछ हम लोग ने smell किया मुम पानी आने लग गया तो वह सारे के सारे reflex action है जो हेड के अंदर sense organs है उसके जो reflex actions है they are controlled by brain उसको हम कहते है body part है वो spinal cord से connected है तो उन सारे reflex actions में spinal cord का rule होता है तो इसको हम कहते है spinal reflexes ठीक है अच्छा animation में भी मैंने आपको बताया था reflex arc तो reflex arc क्या होता है the pathway taken by nerve impulse in a reflex action उसकों क्या कहते है reflex arc कहते हैं तो जैसे वह कील चुबी थी तो अपना जो इंपल्स था वह sensor neuron से होते वे रिले neuron पर गया था फिर के कहते हैं वापिस से कहाँ पर मसल के पास तो वह जो था हमारा reflex arc था reflex action के एक छोटी से definition simplest and rapid form of response in a nervous system simplest and rapid form of response किसके अंदर nervous system के अंदर इसकों क्या कहते हैं reflex action कहते हैं सो यहां पर हमारा reflex action होता है finish ओके जी सो अब आते हैं हम लोग अपने और मतलब human nervous system को detail में थोड़ा study करते हैं हम लोगों नहीं देख लिया किस तरीके से हमारा जो neuron है वो एक signal को carry करता लेके जाता है किस तरीके से reflex action काम करते हैं अब थोड़ा सा brain का structure अगर अच्छे तरीके से देख लेते हैं आपको उसमें दिक्कत नहीं होगी क्योंकि इस ही वज़े से मैं आपको पहले animation दिखा दिया था nervous system की बात करें तो दो पार्स में divided है central nervous system और peripheral nervous system central nervous system में क्या आता है यहां पे आता है brain and spinal cord brain और spinal cord अच्छा peripheral nervous system जो हमारा वो किस से बनाए जो brain से नर्व निकल रही है उसकों कहते है cranial nerve ठीक है cranial nerve और spinal nerve इन से मिलकर के बना है हमारा कौन peripheral nervous system कौन बना है peripheral nervous system बना है peripheral nervous system फर्दर दो पार्स में divided है एक होता है अटनॉमिक nervous system एक होता है voluntary nervous system ठीक है autonomic को आप involuntary भी कह सकते हैं और तो नामिक यानिकी ऑटो मतलब सेल्फ नॉमिक कह सकते हैं ठीक है तो यह खुद से काम करता है इसको हम control नहीं कर सकते हैं हमारी बॉड़ी के कुछ systems होते हैं जिसको हम control नहीं कर सकते हैं आप कहेंगे किसे से प्यार हो जाना वो तुम control कर सकते हो ऐसा नहीं कर सकते हैं ठीक है अगिर कर लेते हैं तो अब जैसे आपका डाइजेशन आप खाना खा रहे हैं आपके स्टमक में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं तो वह जो मतलब वह जो ऑरिगन्स के वरंकिंग होती है वह हमारा कौन कंट्रोल करता है और सिस्टम कंट्रोल करते हैं को मतलब जो हम कंट्रोल कर सकते हैं तो यह सारे कोशन नहीं आएंगे बट मैंने यहां पर एड किया है कि अगर पूछ लिया जाए तो आप लोग उसके बारे में थोड़ा बात पता दें ठीक है तो अगर हम बात करें human nervous system की तो it consists करता है brain and spinal cord कोई दिक्रत नहीं है the job of CNS यानि की central nervous system is to collect all information from all receptors in our body and direct करना है this information को to motor neurons that are connected to e factors अब सवाल उठता है कि भाया e factors क्या होते हैं देखे भाया effector क्या होगा effector वो organ या वो कह सकते हैं gland या वो tissue होता है जहां पे response produce किया जाता है ठीक है जिस जगा पे response produce करते हैं जिस organ पे response produce करते हैं उस जगा को हम क्या बोलते है इफेक्टर बोलते हैं जैसे कि आपने मतलब गरम चीज़ पर हाथ लगाया ठीक है या example के तौर पे आपकी मम्मी ने आपकी तरफ चपल फेकी देखा आपने आखों से और पकड़ा हातों से ठीक है तो आखों ने उसको सेंस किया है आखों ने क्या कहते हैं इमेज ली ब्रेन के पास प्रसेस किया और चपल हाथ से पकड़ ली तो जिस organ के उपर इफेक्ट हुआ final response को जो इफेक्ट हुआ उसकों कहते हैं इफेक्टर कभी कभी इफेक्टर और मतलब जो हमारा रिसेप्टर जो है वह सेम हो सकता है जैसे कि अगर मैं गर्म चीच पर हाथ लगा रहा हूं तो यहां पे मेर शक्ही direito ही गरम चीज़ को सेंस कर रहा है मेरे सक विकर मोव करता हूं ऐसे तो नहीं कि गरम हाथ लगा है पयार मोव कर रहे हो ऐसे व तो आ करते हैं ठीक है और शीडिक सभार्णिंग से लिखें गलत लखिए आरी एचा आई वी जो भी अप देख लेना तो इफेक्टर कौन से होते हैं जहां से produce होता है और receptors कौन से होते हैं जहां पर stimuli receive होता है simple सी बात है and receptors and effectors they can be same मतब वैसे तो receptors हमारे cells हैं तो उसकी बात नहीं करते हैं बट एक same position हो सकती है उन चीजों की है आपने किसी गरम चीज पर हाथ रख दिया थंडी चीज पर direct करना है motor neurons के help से effector के पास effector वो organ भी हो सकता है tissue भी हो सकता है gland भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है okay the information is added together before message जो होते हैं they are sent out to effectors चाहें muscles ले लिजे जाग्लाइं लिजे so information जो होता है उसको क्या करते हैं उसको add-on करते हैं collect करते हैं interpret करते हैं करते हैं उसके बाद ही हम effective और effector organs के पास भेशते हैं in this way the best action can be taken in a particular set of circumstances और इस तरीके से हम best actions ले सकते हैं in response to that situation या that circumstance ओके सो यह हमारे brain का काम है अगर हम brain की बात करें तो brain हमारा पूरा का पूरा पूरी जा रहा है चालो कोई बात नहीं वह से दिखतो रहा होगा यह आना तो तनी तो दिक्कत है नहीं कि ऐसी देख लेते हैं सो brain की एकर हम बात करें brain हमारा तीन पार्स में डिवाइड़ेड है डाक्रिस फोर ब्रें मिड ब्रें और हाइंड ब्रें के अंदर हम लोगों को देखने को मिलता है सेरीब्रम मिड ब्रें का मतलब वैसे तो पार्ट होता है कॉर्परा कॉर्डरी जा इसका एनिमेशन लोगों को पहले दिखा देता हूं आप अब ब्रें के पार्ट का एनिमेशन देख लो ही अगी है अगर دेखेंगे आप लोगों ठीख रहा है फो सकता है कि आपको लगे कि भाया ये क्या है क्या नहीं तो अब dust फोजिन आप लोगों को दिखे रहा है एंदर होता है हमारा सरी नीची की तरफ होता है हमारा यह उपर वाला पॉष्टे बहुत सरे बच्चे बोलते हैं कि हमारे ब्रेन के अंदर फोल्ट वगरा क्यों होते हैं देखो, same reason है, intestine के अंदर भी folds होते हैं to increase the surface area, brain के अंदर भी होते हैं folds to increase the surface area, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा neurons हमारे brain में आ सके हैं, ओके, अब मैं brain को ज़रा open करता हूँ, और आप लोगों को ज़रा देखाता हूँ, तब ध्यान से देखना, बहुत अच्छे तरीके से देखना, कि कौन-कौन से parts of brain है, यह four brain जो है, अलग हो जाएगा, और आपकी सामने अंदर वाले parts जो है, expose हो जाएगे, ठीक है, चलिए, एक मिन्ट रुकिए, ओके, यह देखो, भार वाला portion अलग हो गया, ओके, बस बहुत सही, यह जो आपको भार वाला portion दिख रहा है, यह जो भार वाला portion आपको दिख रहा है, यह किसका part है, यह जो आपको यहां पर दिख रहा है, ठीक है, कौन सा part, यह एक मिन्ट रुकिए, यह वाला portion, इस, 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 इस हमारा cerebrum, ठीक है, इसको outer side पर है, यह हमारे brain का जो mid brain वाला portion है, और hind brain वाला portion जो उसको सराणड़ करके रखता है, यहां पर आपको जो छोटा सा portion यहां पर दिख रहा है, center में, this is हमारा mid brain वाला part, यहां पर आपको जो देख रहा है, this is bones, ठीक है, this is medulla, यही बनाता है, क्या, यही बनाता है, आगे हमारा basically spinal cord, यह जो दिख रहा है, पीछे इस वाला portion, this is connected to hind brain, और यह हमारा cerebellum है, क्या है, सारीbellum है, ठीक है, तो अगर मैं आपर दिखा हूँ, यह देखे, यहां पर, अगर आप देखेंगे, okay, so this is हमारा mid brain वाला portion, ठीक है, this is हमारा mid brain वाला portion, यहां पर this is हमारा bones वाला portion, this is medulla वाला portion, यह medulla हमारे skull से बाहर निकलता है, हमारे skull के पीछे की तरफ एक opening होती है, वहां से बाहर निकलता है, और यह बनाता है सारी चीज़े है, cerebrum को भी different parts में divide किया गया है, ठीक है, कि four brain हो या optic लोग हो गया, factory लोग हो गया, यह सारी चीज़े, हम लोगों को अभी नहीं पढ़नी है, ठीक है, so cerebrum, हमारा four brain, mid brain के अंदर हम लोगों का करकेतर छोटा सा portion था, जो मैं आपको दिखाया था, फिर इस है, okay, so meet करते है, animation से आप लोगों को बहुत सारी help मेली होगी, and again, उसमें चीज़े clear हुई होगी, so brain जो है, it is the main coordinating center of the body, यह receive करता है, input from sensory organs, and send करता है, output to the muscles, वही सेम बात है, located होता है, किस के अंदर, skull के अंदर, जिसको हम कहते है, cranium, ठेक है, and it is surrounded by three meninges, देखो होता क्या ह है, मानलो हमारा brain है, यहापे मैंने image जानबूच की नहीं लगाई है, ठीक है, मानलेज़े यहाइसे करके यहाँ पर मारा, ठीक है, अच्छा बना दी हमने, ऐसे करके यहाँ पर मारा brain है, तो यह जो brain होता है, मारा, लग रहा है नहीं लग रहा, नहीं लग रहा कोई बात न मान लो इसके उपर एक बोनी कवरिंग तो होती ही होती है तेके इसके उपर ऐसे बोनी कवरिंग तो होती होती है जिस बोनी कवरिंग इस नोगना इस क्राणियम इसको कहते हैं क्राणियम कहते हैं वोके उपर लिखा वाए साथी साथ ब्रेन के बीच में और इस बोनी बीच में होती है क्या लेर्स इन लेर्स कों क्या कहते हैं मैनेजिस इस कों क्या कहते हैं मैनेजिस कहते है शालो जी हो गया काम बास ठीक है तो इन लेर्स कों क्या कहते हैं मैनेजिस कहते हैं यह जो लेर होती है यह शौक एब्जॉर्बर की तरह काम करती है किसकी तरह काम करती है दे वर्क लाइक शौक एब्जॉर्बर शौक एब्जॉर्बर जैसे एक्जाम्पल के तौर पर कभी आप नीचे अचानक से गिर गए ठीक है तो आपका ब्रेंड डिरेक्ली क्राइम से टकर आएगा तो ब्रेंग को डामीज हो सकता है तो बीच में कुशन की तरह बनाती है मिनेंग के इनकों क्या कहते है मैंनेंजेस कहते हैं ओके जी चाल बहुत सइय अब आगे आते हैं प्रेंड कि अगर बात important है आपके body के जितने भी voluntary actions होते हैं वो actions जो आप control कर सकते हैं अपनी इच्छा से कर सकते हैं अपने मन से कर सकते हैं वो सारे के सारे actions कौन देखता है cerebral देखता है and the main thing is center associated with hunger जब आपको भूक लगती है तो भूक लगने का पता किसके थूरू लगता है सेरीब्रम के थूरू लगता है okay so sensation action movement learning personality memory सब कुछ सेरीब्रम के पास है और जो voluntary actions है आपका लिखना आपका पढ़ना जो भी आप control कर सकते हैं चलना सेरीब्रम के पास में होता है और हंगर का सेंटर भी यहां पर प्रेजंट होता है अच्छा सेरीब्रम की बात करें तो सेरीब्रम के अंदर हमें तीन एरियास देखने को मिलते हैं जिसको हम कहते हैं क्या association अब सरीब्रम जिसे इतने सारे वोलंटरी एक्शन को कंट्रोल कर रहा है और बहुत सरी चीजों को कंट्रोल कर रहा है तो इसके पास फंक्शन भी होंगे तो इसके अंदर यहां पर देखो association इन फ्यूचर ठीक है sensory areas यह रिसीव करता है information for sense information from sense organs and gives us sensation or feeling तो आखों से या कानों से जो भी मतलब sense organs से sensation साती उसको feel करता है और उसके खिलाफ response देता है हमें motor areas क्या करते हैं यह send करते instruction to muscles to perform various type of jobs so cerebrum के अंदर different areas हैं और हर एक area का काम बाटा गया है association area को क्या करना है information को store करना है sensory area को information को process करना है sensor organs से receive करना है unmotor areas को उस information को process करके muscles तक पहुचाना है और desired response produce करवाना है ओके यह हमारे different areas होते हैं या parts होते हैं किसके cerebrum के ओके तो अगर आप लोग उस अज़ा में पूछे तो आप बता सकते हैं अच्छा जी अब आते हम लोग मिट ब्रेन के उपर मिट ब्रेन का पहला function ही क्या है वह देखो ऐसा है ना ब्रेन अपना है ठीक है इस तरीके का है यहां पर सारी ब्लम था ठीक है तो यहां पर कहीं पर मिट ब्रेन का काम है कि वह फोर्म को न हाइं ब्रेन से कनेक करता है इस इतना कहलो कि हेड और नेक का मुवमेंट जो होता है वो कंट्रोल करता है इन रिस्पॉंस तू विज्वल एन ओडिटरी स्टिमलाइग जैसे एक्जांपल के तौर पर आपने अपनी क्रश को देखा इधर से तो क्रश ऐसे जा रही है आपका हैड भी आश्रमूब कर रहा है किसकी विज़ लगाई चल रहा है कि अपने अचानक से ऐसे देखा कौन बुला रहा है किसकी वज़े से में की विज़े से सो ऑडिटरी रिफ्लेक्स के तुरू ऑडिटरी सिगनल के थू ब्रेन का कॉडिनेटी मुवमेंट जो है या और इस जो ऑडिटरी स्टिमलाइग और वीजर स्टि प्यूपिल मुवमेंट ऑफ आई मसल्स और शेप अफ लेंस सो जाहिर सी बात है क्योंकि हमारे वीज़ेल रिफ्लेक्स भी कंट्रोल कर रहा है अच्छ अब आते हैं हम लोग हाइंड बेन के उपर हाइंड ब्रेन बहुत चोटा सा पोजिशन है कोई दिक्कत वाली बात नह रेगुलेशन ऑफ रएश्च रेस्पीरेशन घ्याने क्या आप साज कैसे ले रहे हैं कम लेनीए जदेलिया सब किसके पास है पॉन्स के बास है ठीक है सारी बहलाम कि अगरभर करें चलो पहले मेडिला देख लेता हैं क्योंकि पॉंस और मेडिला अथा अते हैं बिक्न गर करते हैं involuntary actions ठीक है involuntary actions blood pressure heart beat peristalsis movement elementary canal का हम लोग ने पढ़ाता सेरी ब्रह्म क्या सेरी ब्रह्म यानि कि फोर ब्रेन जो है हमारा वो कंट्रोल कर रहा है voluntary actions बेटा जी एक एक number में ना यही सेमसे की उस बनते हैं कि voluntary actions कौन कंट्रोल कर रहा है और involuntary actions कौन कंट्रोल कर रहा है यह याद रखना है यहां पर कौन आएगा यहां पर हमारा मैजूला आ रहा है ओके ऑल्सों control reflexes such as swallowing coughing sneezing and saliva और vomiting सारे के सारे जो actions एड़े इस controlled by medulla यह जो सारे actions अगर आप देखेंगे swallowing जो है यह भी एक मतलब चलो swallowing को तो voluntary उसमें डाल सकते हैं बट कफिंग involuntary है छीकना involuntary है छीकने को आप control नहीं कर सकते मुझसे पानी आना वह भी involuntary है वामिट को भी आप control नहीं कर सकते हो तो majorly it is controlling the involuntary actions ठीक है involuntary actions control करता है कौन medulla याद रखना है पॉंस किसमें respiration involved है सारी बैलम की बात करें तो सारी बैलम का the most important feature is it controls posture and the balance of the body आप ऐसे खड़े हैं ठीक है वो कौन सी movie थी फिर रहा फिरी थी जिसमें अक्ष्यकमार ऐसे खड़े वेते ठीक है तो ऐसे खड़े थे यह जो सारी बैलम ओके इट हैपस तो मेक प्रसाइज अनक्यूरेट मूवेंट्स इग्जामपल पिकिंग पैंड एक्ट जो आपके वह तैना कि जैसे सुई में धागा डालना है ठीक है सिक्का उठाना या पैन उठाना है ठीक है तो जो एक्टूरेट मूवेंट्स बहुत बहुत इसको बहुत थोड़ा बहुत हमारा सेरी बैलंबी कंट्रोल करता है सबसे पहले हमारा था थौर्ट्स सेंसेशन एक्शन मूव्मेंट यह मेजर ली वॉलेंट्री के कहते हैं एक्शन को कंट्रोल कर रहा है और यहां पे सेंटर है हंगर के लिए जब भूग लगती है तो सेंसरी मोटर असेशेशन एरियस यह होते हैं वह इंफ्रमेशन को स्टोर करते हैं यहां पर मेमरी और तिंकिंग का कंट्रोल होता है और अगर अपना रिस्पॉंस पर यूज करते हैं अगर हम बात करें मिड़ियन की तो मिड़ियन का जो में फंक्शन है वह हमारे हैड का और नेक का मुवमेंट करवाती है इन रिस्पॉंस टू वीज्वल और ऑडिटरी स्टिमल है ठीक है यह इंपॉर्टेंट है और यह कंट्रोल कर करें तो सबसे पहले हां पर आता है पॉंस तो पॉंस रेगुलेट करता है रेस्पिरेशन ठीक है अगर हम बात करें किसकी सेरीब्यम की तो सब्सक्राइब करता है दूसरी बात जो बहुत ही एक्विरेट मुवमेंट्स होते हैं कि पैन को पिक करना ओके सुई में धागा ड करें तो जो इन वॉलेंटरे रूक्षिंस होते हैं वो कौन करता है अंदरा जो सब्सक्रा और इसके अरॉंड भी कवरिंग से प्रटर्टिक कवरिंग जैसे ब्रेंग करता है इंफर्मेशन को ट्रांसफर करता है फम सी एनस टू पी एनस पैरीफिल नर्वर सिस्टम की जो इंफर्मेशन होती है ब्रें तक जाती है कैसे करता है और इंफर्मेशन स्थम में आफने माश्य पी शकशन हमाड़ पूरा होता है चलते हम लोग पैरीफिल नर्वर सिस्टम से जतनी भी नर्व जो भी निकलती हैं मैं बोल बोल की ठक गया हूं कि ब्रेंस से जो नर्व निकल रही है lotta नेर sends हैं हमारी जो ब्रेंस से चैनल रही है यही बना रहे हैं पयरिफरल नर्वस सिस्टम करते हैं कम्यनिकेशन between cns and other parts तो cns तो spinal cord और बिंग से जो भी आ रही होती है information वो other parts में लेके जाते हैं हातों में लेकर के आते हैं पैरों तक लेके जाते हैं so information जो होता है कह सकते communication बनाके रखते हैं अब जैसे मेरा पैर मेरे पैर तक spinal cord थोड़ी नहीं जा रही है मेरे इस हाथ में थोड़ी नहीं मेरे ब्रेन इस हाथ में थोड़ी नहीं है तो जो PNS होता है वो हमारी body को control करता है to connect करता है किसके साथ central nervous system के साथ ओके ठीक है जी अगर हम बात करें यहाँ पर नर्व देखने को मिलती हैं लोगों को कौन सी cranial nerve spinal nerve एक और नर्व यहाँ पर मैंने add करी है यह आपके लिए नहीं है that is visceral nerve तो आपने इसका नाम सुना नहीं है अभी तो मैं उसको भी बता रहता हूं cranial nerve चो होती है ब्रेंव से निकलती है और पॉर्श करते हैं तो हैड तो हैड आइड के असमकी आपकी न्रोस निकल दूkim brain से that is cranial nerve spinal nerve, spinal cord से निकलती है और spread करती है throughout the body except head तो हातों में जो nerve आ रही हैं वो भी आपके के कहते है spinal nerve है, पैरों में जो nerve जा रही हैं वो भी आपके spinal nerve है, आपके इस वाले side वाले position में जो nerves हैं वो भी spinal nerve सी है cranial nerve सिर्फ और सिर्फ head वाले portion में है कि विस्रल नॉर्व से होती है यह हमारीकार से करते कटी है ब्रेन से 2 बीप से अरेक्टित घृण ऑर औररी इसी स्पाइब से हैं यहां इस को सब्सक्राइब कर दो ने हुए बढ़ देते हैं इस इसी का मतलब होता है इंटेब एक बारी फिर से ऐसी spinal और cranial Nerves जो internal organs जरिक स्तमक्य हो गया लिवर हो गया pencreas हो गया test ребया उनसे जुड़ती है उनको हम कहते हम स्क लेल का मतलब ही क्या होता INTERNAL तो यह और आइस करती हैill मौ बैंसे भी ze달 कोट से भी और connected होती हैं to the internal organs of the body so I see nerves को हम बोलते हैं क्या visceral nerves क्या बोलते हैं visceral nerves बोलते हैं बहुत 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 बढ़िया ओके आगे आते हैं next autonomic nervous system की अगर हम बात करें तो autonomic का मतलब क्या है auto मतलब self normous मतलब governing ठीक है तो यह जो system है खुद से काम करता है self governing है और self operating है ओके जी मैंने आपको ऑटनॉमिक के बार में पहले भी बता दिया था नर्फ जो होती है autonomic system की डियर अटाच टू स्मूथ मसल्स आफ वेरियस इंटर्नल और जैसे कि हमारा एलिमेंटरी कनाल हो गया ठीक है urinary bladder हो गया आप यहां पर सारे के सारे वही ओर्गन्स देखेंगे जिनकी आता है autonomic nervous system के अंदर आता है so nerves of autonomic nervous system are attached to smooth muscles किसकी आफ वेरियस इंटर्नल ओर्गन्स ठीक है तो यहां पर हमारी वह सारे ओर्गन्स लिखेंगे है अगर हम बात करें यहां पर देखो the automatically control and regulate करते है activity of these organs ठीक है involuntary involuntary याने की बिना सोचे समझे पर्टिकुलर रिदम में अपना काम करते रहते हैं एक्जाम्पल अफ प्रसेस दे अपनी मर्जी से अपनी इच्छा से करते हैं ऐसे actions को कहते हैं और जो voluntary system होता है हमारा वो ऐसे actions को control करता है peripheral nervous system की अगर हम बात करें या उसको आप ऐसे असान भाशा में आगर आपको मैं समझाओं तो आप ऐसे समझ लीजे कि जो brain से nerve निकल रही है और spinalón से जो nerve निकल रही है वह बना रही है पे कंट्रोल नहीं कर सकते तो वो सारी मिलकर कर बना रही हैं क्या ऑटनामिक नर्वस सिस्ट्म वह 10 जो हमारे ऐसे ओंज में जिसको Ultra सकते हैं तो जो हमारे उन ओर्दिंग में प्रेजेंट थे जिसकों अपनी मर्जी के अनुश्वार पूर्य इंशितार उन को हमारे ब्रेन के कंट्रोल में होते हैं और यह हमारे मतलब हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं हमारे इच्छा से होते हैं तो speaking to a friend writing a letter dancing cycling football standing in a room or sitting on a chair सब कुछ जिन जिन पार्ट को हम कंट्रोल कर सकते हैं टेके they are all connected to voluntary part of peripheral nervous system जिन पॉडी पार्ट कंट्रोल नहीं कर सकते वह आते हैं अब यहां पे हमारा जो एनिमल्स वाला कोशन है वह पूरा का पूरा होता है फिनिश उमीद करते हैं कि आपको यहां तक सारी बाते समझ में आ गई है और आपको अंदर neurons जो है वह नहीं है अब plants के अंदर अगर neurons नहीं है तो यहां पे सिर्फ एक ही बसता है control and coordination के लिए that is हमारा क्या that is हमारे hormones कौन बसते हैं हमारे hormones बसते हैं तो plant के अंदर control and coordination होता है किसके थूरू hormones के थूरू ऑके तो मैं आपको भी plant का control and coordination बताऊंगा पूरा hormones के थूरू फिर उसके बाद हम लोगों को कुछ humans का भी देखना है तो humans का भी कहते हैं study कर लेंगे मतलब plants के बाद ही मैं पहले की बता रहूं plants का क्योंकि अब हम लोग ने ब्रेन वाला portion पूरा खतम कर दिया है तो नाव विल कवर क्योंकि आपके अंदर भी पहले प्लांट का दे रखा है फिर humans का hormone बाद में दे रखा है तो इसमें इस वज़े से मैंने भी यहाँ पे पहले का लगा दिया प्लांट का खतम कर देंगे होर्मोन फाला पूरा फिर इसकी बाद humans के hormones यहाँ शुरू कर देंगे तो humans के hormones यहाँ मैं आपको ब्रीफ में छोटे तरीके से अराम से समझा दूँगा कोई दिक्कत होगी ने उसमें ठीक है शुरू करते हैं इसको चलिए तो अगर हम hormones की बात करें पहला सवाल तो यह रहागा कि भईया hormones है क्या मतलब hormones का मतलब क्या होता है यह क्या बला है इसके बारे में जरा हमें बताएए इसकी आज की जमाने में आपके पास मेसेंजर है WhatsApp और Facebook भी कह सकते हैं इंस्टा भी कह सकते हैं किस ना सुचा था कि आप घर बैठे बैठे यहां से किसी दूर मीलो दूर बैठे इंसान से बात कर लेंगे ग्रसेष्मिटे sleeping डिलीवर करवाते हैं अब सवार उड़ता है कि वहाएं कैसे है यह का मतलब कैसे करवा देते हैं वो तो यह बहुती इंट्रस्टिंग चीज है इसका थोड़ा सा ब्रीफ मैं आप लोगों को देना चाहूंगा ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा बट थोड़ा सा ब्रीफ मालेजे कि हमारा एक ऑर्गन है ठीक है ऑर्गन का मैं ग ग्लैंड का नाम लोगा तो आप कहेंगे कि भाया आप यूमन का ग्जामपल क्यूं दे रहे हैं बट चलो ठीक है ले सकते हैं कोई दिखत नहीं है मालो हमारे ग्लैंड होता है है इसकी जगह मैं ऐसे लिग रहा हूं सिरफ एक हॉर्मोन था वो रिलीज करा एक्स होर्मोन थ अब यह एक्स होर्मोन रिलीस कर जब हाइपोथेलमस ने तो इसने कहां पर रिलीज का था अब यह ट्रेवल कर रकी जाता है ठीक है ब्लड में ट्रावल करता है और यह ट्रेवल करके अपने स्पैसिक जो औरतार्गेत और यह उसके साथ जुड़ जाता है माल लेते हैं कि इस एकस का स्पेसिफिक जो और गेंठ था डाट वह तारोड ग्लाइंड के साथ जाकर के जो सैल होते हैं उसके साथ जुड़ जाएगा और थारोड ग्लाइंड से होर्मोन कर वा देगा ते से और जो भी सारी ग्लैनुन के साथ जाकर कर चुदगया वह और और ये अख् il नहीं कि लेघए और जोद कि अपने करने के फ़ूसर को नहीं करने के लिए बोला इन-क्यमिकल्सकों कहां थाइरोड से पास आखे फिर क्या होगा यह जो एक्स है गलती से अगर लिवर के पास चला गया तो क्या होगा सवाल बनना चाहिए ना क्यामिकल्स को कैसे पता कि भया उसको specific cell से हि जुड़ना है यह specific organ के पास जाना है हर हर्मोन का न होता है क्या एक receptor हर्मोन के लिए हमारे जो सेल्स होते हैं तो मालो इसकी सर्फेस पर कुछ इस तरीके का रिसेप्टर पढ़ा है तो इसकी सर्फेस पर एक ऐसा रिसेप्टर पढ़ा है अब इसके अंदर सिर्फ एक बॉक्स वाला एक बॉक्स टाइब का ही जो सकता है यहां पर मारे सर्कुल टाइब का चरण की थोड़ी अंदरसेडिंग उज़िया कहने का मतलब यह कि हर घील के rubber कि देखने को मिलता है जिससे हमारा प्सक्कार्ण हॉर्मों जो है वो जुड़ता है थीक है तो अगर कोई हॉर्मों लिवर के लिए बनाया जा रहा है तो उसको पकड़ने के लिए जो हुक है वो सिर्फ थायरोट ग्लैंड पर ही प्रेजंट है वरना तो अगर कोई हॉर्मोन रिलीज होता तो लिवर से भी जुड़ जाता थायूट से भी जुड़ जाता काम खराब जाता और हमारी बॉड़ी के लिए तो बहुत सारे होते है से कि और मैसेज को म Hee mitig को मारलो में को स्ट्रेस हो रहा है तो मेह बॉड़ी को रिलाक्स करना है डिलाक्स फोड़ा जो अच्छे तरीके's से करवाएगी तो मेरी बॉड़ी हॉर्मोन करेगी है topics जाकि में रिलाक्स करूं यह में को stress हो रहा है तो मतलब क्या होता है जभी आपको गुस्ता आता तो आपको blood pressure बढ़ जाता है तो आपकी body के अंदर एक hormone होता है एडिनलीन जो kidney release करती है वो हाट के पास जाता है हाट को तेज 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 पंप करवा देता है तो क्या कर रहे है यह बस एक जगा से दूसरी जगा एक message लेकर के जा रहे है और जो message होता है वो अपना cell फिर उसका basis पर function perform करने लग जाता है यह जो हमारा जिसके पास signal गया है जिसके पास message गया है वो अपना specific function perform करने लग जाता है तो प्लांट के अगर हम बात करें प्लांट के अंदर आप कुछ करते हैं तो प्लांट के अंदर हम लोगों को जो हॉर्मोंस पढ़ने यह चार हमारी ncrt के अंदर दे रहे हैं इथाईली नहीं दे रहा इथाईली न आप हायर क्लासिस में पढ़ेंगे बढ़ इसके बारे में भी मैं आप लोगों को थोड़ा बहुत बता दूंगा अच्छा प्लांट की हॉर्मोंस काम प्लांट ग्रोथ आगोलेटरस नहीं समय प्लांट काम Gut Rewlator क्योकि यह प्लांट की ग्रोथ को क्या करते हैं थे इसको फृतर रंद भी कहते हैं फाइटो हॉर्मोंस भी कहते हैं तो इनके अलग्य अलग नाम होता है , जैसिती से दो तरीके के होते हैं यह जीवन में आपके जो लोग होते हैं वो भी दो तरीके के होते हैं एक वो जो आपको लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करते हैं एक वो जो आपको लाइफ में पीछे खीचने में वो करते हैं तब पीछे खीचने की कोशिश करते हैं तो हमारे देखे लिखावाई कि Oxyn, Gibralin और Cytokinin, they are plant growth promoter, plant की growth को promote करते हैं, growth को करवाते हैं, and abscissic acid या ABA and ethylene, they are plant growth, inhibitor, plant की growth को रोकते हैं, ये भी बात आपको पता होनी चाहिए, पूछ लेते हैं, कभी-कभी बठ, ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, यहापे एक-एक हर्मोन का function द देखेंगे, जो बिलन का function देख लेंगे, cytokinin, abscissic acid, ethylene हमारी NCRT में है नहीं, ठीक है, तो उसके बारे में basic बाते कर लेंगे, फिर उसकी बात, plant movement से होते हैं, दो तरीके से, एक होता है हमारा growth movement, और एक होता है हमारा के कहते हैं, नास्टिक मूवमेंट, उसके बारे में हम बात कर लेंगे, ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हम लोग oxygen से, oxygen के बारे में सबसे पहले यहां पर देखते हैं, क्या लिखा है, इट परमोटस cell enlargement and cell differentiation, cell enlargement, यह क्या करवाता है, cell का enlargement करवाता है, cell को बड़ा करवाता है, cell की growth करवाता है, और cell differentiation, cell differentiation से क्या मतलब है, कुछ specific वो नहीं है, तो उसको एक काम धंदा प्रोवाइड करता है, यह आप कह सकते हैं, अगर कोई meristematic cell है, तो उसको बताता है कि आपको parent कायमा बनना है, और सको parent कायमा में चेंज करवाता है, यह स्क्लिरन कायमा में चेंज करवाता है, meristematic cells, class 9, tissue chapter, आपको याद होगा, meristematic cells वो होता है, जिनके पास कोई भी specific function वगरा नहीं होता, वो बस divide करते हैं, so meristematic cells को permanent cells में चेंज करवाने में कहीं न कहीं थोड़ा भात रोल होता है, किसका option का, आच्छा, promote करता है fruit की growth भी, plant की fruit की growth भी promote करता है, control करता है plants का response to light, ठीक है, and gravity, तो plant का response होता है, light के में और gravity की response में वो भी ये देता है, अब, oxygen की अगर बात करें, तो oxygen का production कहां पर होता है, tips पर होता है, अब चाहे वो root tips के लिजे, चाहे, shoot tips के लिजे, made by cells at the tip of stem and roots, तो stem की tip पर बनता है, और root की tip पर बनता है, okay, speed ups, growth in stem, but slow down करता है किसके अंदर growth in root, तो stem के अंदर तो एक growth बढ़ाता है, और root के अंदर एक growth slow करता है, तो आप हो सकता है, आप लिए ये लोग बोले, आप लोग ये बोलें कि भाया, ये भी तो growth रोक रहा है, तो ये भी तो growth inhibitor हो सकता है, या तो देखो, एक hormone जाहे, उसका हम promoter बोलेंगे, इनिबिटर बोलेंगे, किस basis पे decide करते हैं, हम लोग कि जादातर वो क्या करवा रहा है, जादा वो plant की growth करवा रहा है, या inhibition करवा रहा है, तो यहाँ पर plant की growth जादा करवाता है, इनिबिशन को एक दो चीज़ों को करवाता है, इसलिए उसका हम promoter बोलते हैं, अब जैसे इथाइलिन की बात करो, तो फ्रूट राइपनिंग में help करता है, फ्रूट को पकाने में help करता है, तो देखा जायो तो एक अच्छा hormone है, लेकिन उसको इनिबिटर कर रहे हैं, क्योंकि majority of जो उसके काम होते हैं, वो growth inhibition वाले होते हैं, simple सी बात है, चलिए, कैसे movement करवाता है, कैसे नहीं करवाता, वो हम आगे जानेंगे, ठीक है, बट अभी के लिए इसके function बस इतना समझ लेज़ें कि ये क्या करता है, cell को differentiate करवाता है, यानि कि अगर कोई meristematic cell है, तो उसको किसमें change करवाता है, उसको ये change करवाता है, permanent में, meristematic cell अगर क response से होता है, light के खिलाफ, photo मतलब light के खिलाफ और gravity के खिलाफ, वो भी control करवाता है, या plant का जो movement होता है, किसके खिलाफ, light के response में और gravity के response में, वो भी control करता है, कैसे करता है, बताऊंगा मैं, आगे है तो मैं बताऊंगा, दो दो बारी मेरे को repeat नहीं करना है, ओके, अच्छ और ऑगजन के बाद हमारा आता है जिबलन जिबलन के अगर हम बात करें तो यह भी देखें अगर ऑगजन इसके साथ में हैं तो यह भी क्या करेगा यह और सेल की ग्रोथ करवाएगा और डिफ्रेंशेशन करवाएगा और प्रमोट करता है फूट ग्रोथ इन्वाल इन शूट एक्स्टेंशन यह आप कह सकते हैं शूट की जगा स्टैम एक्स्टेंशन या इलॉंगेशन और से इलॉंगेशन यानि कि लेंध को इंक्रीस करना अब डॉर्मेंशी का ओता है कि कभी-कभी कोई सीड ना जर्मिनेट नहीं कर पाती है थिकिए वह उसकी फिजगल या फिजगल वी नहीं डिलेंगे यह जो करेंगे स्टेट आफ फैविंग नॉर्मल फिजीकल फंक्शन स्पेंड़ और स्लोव डॉण फॉर पीरिड ऑफ टायम पर नॉर्मेंट सीड है उसके उपर अगर जी पॉलिंग का यूज करते हैं तो हमारी germinate कर जाएगी, अगर आपके पास कोई plant की bird है, आपको कोई plant देख रहा है, जिसके उपर बहुत सारी birds लगी है, बट वो grow नहीं कर पार है, टॉर्मेंट हो गई है, तो उसके पर अगर आप जीबलिन डालेंगे, तो आप उस plant की birds को grow करवा सकते हैं, ठीक है, fruit की growth, same मौकजिन में भी देखने को मिल रहा था, तो ये दो functions तो almost same-same हो गए है, एक function देख रहे हैं, यहाँ पे stem elongation, stem की height increase करता है, sugar cane के अंदर जीबलिन का बहुत ज़्यादा यूश्किया जाता है, क्योंकि sugar cane को हमें height increase करनी होती है, क्योंकि height increase करेंगे, तो काफी अच्छा उसमें से juice निकलेगा, और काफी productive हो जाएगा हम लोगों के लिए, तो sugar cane के case में, हम लोग जीबलिन काफी use करते हैं, यहाँ पी अभी आप यहाँ पे एक plant छोटा सा था, इसके पर हम लोगों ने जीबलिन डाला, इसकी height कितनी बढ़ गई, ठीक है, तो बहुत ही छोटा सा plant था यह, लेकिन हम लोगों ने जब इसको कहते हैं, जीबलिन डाला, तो क्या उसकी height हो गई है, ठीक है, इस condition को, एक और टम दिया गया है, नीट्यड इस balting, ठीक है, इसको उसको बाल टिंग भी कहते हैं, क्या कहते हैं, एसको बाल टिंग भी कहते हैं, ठीक है, तो आप चाहे तो मतलब यह stem elongation कह सकते हैं, बाल इंक क्या सकते हैं, कलको एक्जाम में दे दिया जाए बॉल्टिंग तो मैं को यह नहीं चाहिए कि आप लोगों को पता ना हो तो बॉल्टिंग ऑफ बॉल्टिंग ऑफ प्लांट्स के लो ठीक है करवाता है कौन जीवर लेन और बॉल्टिंग कुछ नहीं स्टैम की हाइट इंग्रीस करवाना इस नहीं इस बॉल्टिंग ओके नेक्स साइटो काइनिन तो साइटो वर्ड जो है वो आया साइटो प्लासम काइनिंग का मतलब डि करवाता है ठीक के बिट्रमेंस ब्रेक करने मेंहाल्प करता है किसके सीट की और बेले करता है staging लीडे considering जल्दी एज नहीं होने देता लीफ को जल्दी एज नहीं होने देता ओपनिंग करवाता है किसकी स्टोमेटा की ओपनिंग करवाता है प्रमोट करता है फ्रूट गुर्ट तो सभी करवा रहे हैं स्टोमेटा की ओपनिंग करवाने से क्या बेनिफिट होगा फोटोसंथेस ठीक है लेकिन इसमें एक और रोबैक है अगर आप स्टोमेटा को खोल के रखते हैं तो ट्रांस्परेशन भी ज्यादा होगा जिसकारण क्या कहते हैं लॉस आफ वाटर ज्यादा हो सकता है तो यह अगर जो फोट फीचर की बात करों तो यह बेनिफिट भी हो सकता है एक नु ब्रेक कर रहा है कि एक डोरमयटा कर सकती है अगर आपने वहां पे यूज कर लिए तो वह सीड हमारी ग्रों नहीं कर पाएगी और बर्रै कर पाएगी एक परमोट कर जो स्टोमेटा तो स्टोमेटा को बंद कर वाता है अगर स्टोमेटर को बंद कराएगा तो सीओ टू का गैसिस का एक्स्चेंज नहीं होगा फोर्टो सिंतेसिस नहीं हो पाएगा विल्टिंग और फॉलिंग ऑफ लीव का मुर्जाना और लीव को गिराना भी कौन करवाता है एपसिसिक डलवाता है प्रमोट्स करवा रहा है ग्रोथ इनिविटर है यह भी आप लोगों को या दखना है प्रमोट करता है सीड की डॉर्मेंसी यानि कि अगर कोई सीड अच्छे से ग्रो कर रही है जर्मेट करने माली है अगर उसकी उपर डाल देंगे तो उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी स्लो हो करता है कि किसका एकदम अपोजिट फंक्शन है स्टोमेटा के बेस पे तो साइटोकाइन अपना अपना एबी ए प्रमोट करता है विल्टिंग विल्टिंग का मतलब होता है लीव का मुर्धाजना और पॉलिंग अफ लीव का गिरदा ठीक है प्लार्स पहले गिर जाएंग है कि थाएलीन के बारे में बस मैं को दो को दो मैं सिंग करनी है वो मैं में मैं और यहां सिंगआ यह हमारा एक में रुके आधिक ही अगर हम बात करें तो उसका एक गैसिए हॉर्मोन है这是 ह के और से और यह भी हमारा क्या है इने बिटर ही होता है फ्लांट इने बिटर यह यह भी लेकिन इसका एक इंपॉर्टेंट फंक्षन है यह फ्रूट को राइब करना हो तो फ्रूट राइपनिंग में आप एथालीं जो है वो डाल दीजिए तो वह राइप हो जाएगा और लोग इसका आज तो यहां पर देखो क्या बोल गया । ऐसे के दर दो तिन तरीके से होती है मैं पहले अपने साब से आप लोगों को समझा देता हूँ उसकी बाद आप लोगों को इस समझने आएगा यहां पर आकजन की पूरी कहानी दे रखी है ठीक है कि plant moment हमारे कौन से होते हैं कौन से नहीं होते हैं तो यहां पर देखो plant moment चे होते हैं median response to external symbolize होते हैं दो categories में divided हैं ठीक है अब जैसे example के तौर पे हम अगस्की बात करें यहां पर प्लांट की growth involved है अगर कोई movement plant के अंदर हो रहा है विकाउज अफ ग्रोथ कि डाट इस अट्रॉपिक मुवेंट के अंदर ग्रोथ नहीं होता है नास्टिस कह सकते हैं विकाउज अफ कहते हैं सम्प्रेशर और ठेक है वाटर बगरा की वज़े से पानी खटा हो रहा है नहीं हो रहा है तो उन वज़े से जो मुवेंट्स होता है यहां पर growth involved नहीं होती है उसको हम नैस्टीस movement कहते है तो ड्रॉपिजम जो होते हैं डार डिज आर ग्रोथ dependent moment growth dependent moment growth dependent यह हमारे कैसे होते है नैस्टिस growth independent growth से इनका कोई connection नहीं है growth independent अच्छा जी अब सी ट्रॉफिज़म हमारे growth dependent है तो ट्रॉफिजम के case में growth हो रही है और plant की growth ऐसा तो है नहीं कि एक दिन में हो जाएगी तो यह जो moments होते हैं तो यहां पर मुमेंट्स आप लोगों को थोड़े पास्ट देखने को मिलेंगे एक और बात जो शायद में को मैंचिन करने की जरूरत नहीं है कि प्लांट के अंदर नर्व सिस्टम नहीं होता है तो हाँ पर सारा का सारा कंट्रोल और कॉर्डिनेशन जो है इस बिकॉज ऑफ हॉर्मोन ठीक है अब यहां पर देखो चाहिए तो हम यहां से भी वह कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अगर हम एक ट्रॉपिक मुमेंट का एक की तरफ बैंड कर जाती है ठीक है जैसे कि मालों यहां पर हमारा एक आपको स्टैम का पोश्चन देख रहा है अगर आप इसके उपर इधर से लाइट डाल रहे हैं तो यहां पर स्टैम जो होगी हमारी इस तरफ बैंड कर जाएगी यह एक तरीके का ग्रोथ मुमेंट है ऐ अगर आपके पास एक कोई होगा एक गमलव ठीक है तो यहां पर आपका तो यहां पर उसके नथर आंप आने देना तो आपका देखाओ फ्रफ बैंड हो जाएगा जिस तरफ light आएगे ना plant उस तरफ bend हो जाएगा चाहे किसी भी plant के साथ कर सकते हो और यह जो moment है यह जो bending हो रही है plant की it is because of the hormone oxygen कैसे होती है वो समझाने वाला point है वो मैं आपको समझाता हूँ वो important है अब इसको ऐसे समझे देखे आपके पास यहां पर है एक स्टैम आपके पास यहां पर एक स्टैम वाला question है ठीक है यहां से इसको पड़ रही है क्या light यहां से आ रही है light अब टिप पे यहां पे टिप पर प्रडक्शन होता है कि इसका है यहां पर जो स्टैम सोते हैं यह बनाते हैं आधि हम आउग सिंग κα्थ जब बनता है तिक है और है और और चल यहां पseits को ए擇से चोटे-चोटे सेल्स है डेके बॉइट वाइट कलर सेमा बना देता हुए चोटे-चोटे तरीके सोगतjm तो यह ग्या करता है कि बड़े बड़े सेल इसे सपयल सको ऐसे बड़ा-बड़ा इतना बड़ा कर वादेता है अब जब इतने वड़े से हो जाते है है एक तरफ से तो हमारा जो stem होता है वो ultimately खुदी बेंड कर जाएगा जो की बहुत obvious भी है bending जो है वो किस वज़े से वो रही है because of unequal growth because of unequal growth इस तरफ के जो cells थे उनकी growth extra हो गई तो light की तरफ bend हो गई तो वो light की तरफ bend हो गई ठीक है तो यहां हमसे एक और सावल पूछे जाता है कि हमार जो plant है वह हमेशा लाइट की तरफ क्यों भी बेंड करता है क्योंकि उसके जो cells होते हैं लाइट के अपोजिट वाले साइड वाले ट्रेवल करके पीछे आ जाता है ठीक है अगर ट्रेवल करके आगे जाता तो यहां पर cell की enlargement करवा जाता टिप अपोजिट साइड में बेंड हो जाती लेकिन बनता वो टिप पर ही है ठीक है तो अनीक्वल ग्रोथ हुई है रीजन में एक में जाद होई है एक में होई नहीं है ऑग्जन इस सिक्रेटि इन रिस्पॉंस तो लाइट स्टिमल है बाइदे सेल्स अफ रूट और शूट टिप तो ऑग्जन जो होता है वह सिक्रेट करते है कौन रूट की टिप चाहे लाइट सो यह एक प्लांट ग्रोथ मुवमेंट आपके सामने दिखाया गया है ऐसे बहुत रही जगा पर हम लोगों को देखने को मिलते हैं ओके नाओ अब यहां पर देखो अग्रोथ मुवमेंट ऑफ प्लांट पार्ट इन रिस्पॉंस तो एक्स्टरनल स्टिमल आए ठ प्लांट का ग्रोथ मुवमेंट होता है अब ग्रोथ मुवमेंट हमेशन वेश्य सतो होंगे इस बात को प्लीया रखना एकिन क्या होंगे हमेशा growth वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, tropism में आपको हमेशा growth देखने को मिलेगी, a growth moment of plant part in response to external stimuli, ठीक है, उसको हम tropism कहते है, here direction of stimulus determine करता है the direction of response, एक और खास बात, tropic moment की और tropism की क्या है, कि stimulus किस direction में आ रहा है, वो भी decide करता है कि किस तरीके का response होगा, किस direction में response होगा, ठीक है, अगर stimulus की direction में response है, that is positive tropism, देखो, अगर towards stimulus response है, ठीक है, तो positive tropism हो जाएगा, अगर stimulus के खिलाफ response है, तो कैसा हो जाएगा, negative tropism हो जाएगा, example के तौर पे, मान लीजे, यहाँ पर आपके लगा है, और यह नहीं लगाना था, यहाँ पर आपको दिख रहा है, sun, ठीक है, यहाँ पर आपको sun दिख रहा है, यहाँ पर आपको मैं बना दूं क्या, यहाँ पर मैं आपको बना देता हूँ, यह एक stem, ठीक है, यह दूसरा stem, इस वाली stem का यहाँ पर movement हो रहा है, लेकिन इस वाली stem का यहाँ पर movement हो रहा है, ठीक है, अगर मैं इसको draw करूँ, तो यह कुछ इस तरीके से bend हो रखी है, और यह वाली stem भी हमारी कुछ इस तरीके से bend हो रखी है, तो अगर आप बॉलते हैं ओर चीछिए गरते हैं और निसी डिर्क्षिन में करते हैं तुम क्まだ अपने किसी कणिया को बोला हाइब काफी कि ժीने चलेंगी वह आपके पास आकर फियार से बात करें कि हां चलेंगे और सब्सक्राम्स और नहीं यहां पर हम कह सकते हैं कि डिरेक्षिनल मुव्मेंट है यहां पर हमें पता होगी क्या है क्या है नहीं है अगर स्ट्यूमलस के साथ में हुई तो मतलब रिस्पॉंस का डिरेक्षिनल यही कर सकते हैं हम पता लगा सकते हैं कोछ ग्जामपल आप लैके पहला नुग व्म में प्लाईी नियुक्र ओके positive phototropism जब हमारी कोई stem है वो light के response में या light के towards band करेगी अगर negative phototropism अगर किसी stem का या किसी भी plant part का moment away from light हो तो roots की अगर हम बात करें तो roots यह होती है हमें आरी वो हमेशा grow करती है away from light आप कहेंगे भाईया यह कैसे कह सकते हैं आप root हमेशा हमें light आभी from light grow करती है roots तो soil में होती है ठीक है soil वाली roots को light नहीं मिलती होगी लेकिन जो पानी के उपर plant float करते हैं आपका जो गुलाब होता है कमल कमल का जो फूल कहते हैं कि कमल की चड़ में खिलता है तो आप चलो ठीक है वहां पर की चड़ है अंदर तक light नहीं जा रही है कोई भी नॉर्मल पानी के उपर जो plant अगरा तहर रहा हो जहां पर थोड़ी light अंदर तक जा रही है वहां पर देख लेना root हमेशा क्या कहते जैसे कि root की बात करें तो root जो होती है हमारी हमेशा gravity की तरफ यानि की नीचे की तरफ ही grow करती है तो that is positive geotropic stem की बात करें तो stem gravity के opposite direction में grow करता है that is कहते है negatively geotropic आप कहेंगे भई यह कैसे प्रूफ किया दा सकता है तो आपके घर में अगर एक गमला हो तो इसको लिटा देन अगर जनका gravity का इनके ऊपर को influence नहीं होगा तो यह हमारा plant ऐसे ग्रो करेगा अगर अगर आप इसको लिटा दोगे तो यह इसका अगर gravity का इसे ऐसे ग्रो करएगा stem उस तरफ रूट इस तरफ लेकिन अगर हमने इसको लिटा भी दिया इसको हम लोगों लिटा भी और जो रूट होती है वो शो करती है positive geotrophism next मुवमेंट यहाप पर हमारा क्या है hydro रपिजम डाट इस movement towards water मैं यहाप इमेज गलत लगा दिया है ठीक है तो चलो कोई बात नहीं इस किमोट्रापिजम में काम आ जाएगा तो मैं कोई बात नहीं हाइडरोपिजम आपको बताया कि हाइडरो का मतलब होता है water जब water response में movement होता है तो उसको क्या कहते है hydro-tropism कहते हैं ओके सो positive हाइड्रोट्रोपिजम हमारा अच्छे यहां पर कीमोट्रोपिजम कहीं आ गया है क्या गलती से चालो कोई नहीं मैं आपको ऐसी बता जाता हूं ठीक है तो हाइड्रोपिजम क्या बाता है मुफमेंट मुफमें इन रिप्वस्पॉणस टूवाटर ठीक है तो आपको पता है कि हैं आप गरती हैं पॉजिब गेंटर्फशं को सब्सक्राइड्रोपिजम क्या होती है करते हैं इस्टाइन ग्रोपिक हम पॉजिजवाइड्रोपिक हम जया ली बात नहीं है ओके नेक्स यहां पर मारा क्या होता है कीमो का मतलब होता है कैमिकल जब कैमिकल की वज़ा से मुव्मेंट हो तो उसकों क्या बोलते हैं कीमो ट्रॉपिजम कहते हैं ठीक है तो अगर कैमिकल की डिरेक्शन में मुव्मेंट हो रहा है तो पॉजिटिव कीमो ट्रॉपिजम अग आसपास यह ओविल जो हता है ना वो कुछ चैमिकल करता है उन्हीं कैमिकल को सेंस करते हैं पोलन ग्रेंज जो है वह नीचे के तक ग्रो करती है तो पोलन ट्यूब का जो एक्जामपल है डाट इस पॉजिटिवली क्या सकते हैं कीमो ट्रॉपिक ओके सो यहां पर देख सकते है एक्जामपल ऑफोलन ट्यूब तोवर्स ओविल इस दूटू सिक्रीशन ऑफ सूगरी सब्चेंश बाइज जर्मिनेट कार्पल इन दी ओवरी रीजन ठेके विच इस एक्जामपल ऑपॉजिटिव कीमो ट्रॉपिसम ओके सो यह वैसे तो पीपीटी मेरी आपके पास जाए को मिलता है शूट के अंदर अच्छा आपके सामने रखाव है ठीक है आप यहां पर बगल में पानी थोड़ा सा मलब क्लेपॉट से पानी राल के रख दीजे यहां पर पानी निकलेगा आप देखेंगे कि रूट नीचे की तरफ तो ग्रोव कर रही है लेकिन साथी साथ हम हमारा थिग्मोट्रॉपिजम थिग्मो का मतलब होता है टच तो यहां पर प्लांट जो होता है वो टच के रिस्पॉंस में क्या करता है ग्रोथ मुमेंट पर यूज करता है पॉजिटिव थिग्मोट्रॉपिजम जब मुमेंट होगा तो आप लोग ने मनी प्लांट का लोगों ने क्या देखे ग्रोथ की वज़े से हो रहे हैं यह सारे के सारे मूमेंट स्लो होते हैं ठीक है कि रोथ की वज़े से हो रहे हैं और इसमें टारहनी होगा और कोई डिरेक्शन यहां पर नहीं होती है अभी हम देखेंगे ठीक है सब्सक्राइब तो बनी प्लांट के आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ओके यहां पर आपको देख रहा है यहां पर आपको सब्सक्राइब करते हैं यहां पर आप यहां पर याद रख सकते हैं अब हम चलते हैं आगे की तरफ मेंशन करना जरूरी है क्योंकि आप भूल जाते हैं चीज को असलिए जरूरी है यह तो हमारा वह था प्रॉपिजम था यह नौन दिरेक्शनल है एक और दिफेरेंस द्रत देखने को मिल रही थी यहां पे ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी जो वह है growth की वज़े से हो रहे थी वाले movement growth की वज़े से नहीं होते हैं ओके इसमें आता है जैसे सबसे पहले photo nasty photo मतब light ठीक है और नेस्टिक moments याने की यहां पर growth वगरा कुछ नहीं होगी तो यहां पर देखो non directional moment of plant part in response to light example के तौर पर एक dandelion flower होता है वह open कर जाते मौनिंग के अंदर ठीक है इन bright light and close कर जाता है इविनिंग के अंदर when it is dark यहां पर देख सकते हैं यह मौनिंग में उपन कर रहा है और इवनिंग में जब लाइट काम होती है तो क्लोज कर रहा है मौन फ्लावर यहां पर दे रख यह मौन फ्लावर करता है यह ओपन करता है कब यम दे टाइम पर प्रेशर होता है उसकी वीज़े सारे के सारे मूमेंटक वहते हैं अभी मैं छूई मुही के अंदर आपको दिखाऊंगा जहां पर थिक मोनेस्टी कर वाँगा ठीक है जिसको हम कहते हैं यहां पर प्लांट आपने सुना भी होगा वेन भी टच दी लीप्स ऑफ सेंसेटिफ प्लांट विमोसा प्यूडिका जिसको में भी कहते हैं जो होती है फोल्डब करती है और रूपस इमि मालों स्टैम वाला पोजशन है तो जो विमोसा प्यूड़ को होता है तो इस तरीके से होता है गया ど della इस इरिया में है काहिए तब यहां से सब्समानी जो तैम के इंदर बेज देता है या कह सकता है कुछ पानि लीव के इतर ब्रुम्हreck. लोगको सबसेर और बितता है और इसके पतले होने की वज़ہ से बहूत समय मिलता है तो कुछ टाइम बाद फिर सक पानी यहां पे खटा करता और धीरी-धीर करके उसको ओपन कर लियता है सो लिए उपना क्या क्यता है दिश्टे में जैंस को याद रखना है अब यहाँ पर हमारब ओके सो अब हम शुरू करते हैं human endocrine system यानि कि humans में hormones का क्या रोल है क्या नहीं है उसके बारे में ज़रा बात करते हैं पहला सवाल हो सकता है दिमाग में यह आ रहा हो कि भया अगर human के अंदर nervous system है तो hormones की क्या जोरत है जो की बगोकी कभी पहुता है कि जहां पर आपके दोस्त Eyes पॉंच पते हैं, यहां तक आपके सोच नहीं पॉंच पाती है वह भी आपके दोस्तों सोच पाती है उसी तरीके से हमारी बोडिंग अंदर nervous system है वहरी और ne से connected नहीं है तो जिन पार्ट्स पे नर्वा सिस्टम नहीं है वहां पर कहीं न कहीं जो control and coordination है या जो regulation है functions का वो hormonal system के थूरू होता है ओके इसी वज़े से हमारी body के अंदर hormonal system का होना जरूरी है हमारी हमारी body काफी complex है हमारी body के सिर्फ hormones से काम नहीं चल सकता अगर हम hormones के पर depend रहते हैं तो हमारी body का response होड़ा slow रहता है तो नर्वा सिस्टम fast response के लिए जरूरी है और इंटरनल जो hormones है उनके response के लिए उनके effect अगर हम hormones की बात करें hormones की बारे में आपको पहले भी बता चुका हूँ कि chemical messengers है ऐसी chemicals को मैसेश को एक जगा से दूसी जगा body के अंदर ले करके जाते हैं इनका effect हो सकता है कि उसी जगा पर हो जहां पर रिलीज हो रहे हैं वहीं पर effect हो या हो सकता है जहां पर यह रिलीज हो रहे हैं उनसे कहीं और effect हो एक्जामपल के तौर पर हमारा एक ग्लैंड होता है ब्रेंड में जिसको कहते हैं hypothalamus तो hypothalamus से hormones निकलते हैं और body के different parts में जाते हैं तो अगर कोई chemical messengers income chemical messengers भी कहते हैं इस chemical substances coordinate करते हैं activities of body and also its growth तो body की activity और इसकी growth को यह क्या करते हैं कोडिनेट करते हैं ओके ना अगर हम बात करें हमारी बॉड़े की जैसे हम लोग ने plants में देखा था कि प्लांस में लोग ने बोला कि tips पे इस चूट टिप की इसल और सल है वो बना रहे हैं हमारी बॉड़ी में जो हॉर्मोंस बनाने वाले सेल्स होते हैं वह गूरूप में लोगों को देखने को मिलते हैं में ली टेके और उनको ली कर रहरे हैं ऐंट स्प्रेशिककल रहे है तो स्कुम क्य liberty ली यह अगोव के रहे हैं तो इसकंटा क्या बोलते हैं ग्लैड्ट्स बोलते हैं ठीक है तो ग्रुप ऑफ और सारी ग्ट्रीव सेल्स सेख्रीटिंग् सेख्रीटिंग ऍसक्रीटिंन क्यों क्या कहते हैं włos Glands उसको क्या कहते हैं ग्लांट कहते हैं ऑक अब इन चमिकल में हॉर्मोन भी हो सकता है आप लोग लाइफ-धर फ्रसेट्स वाले चैक्टर में पढ़ते हैं कि आपकी स्टमख के अंदर डाइजस्टिफ ग्लांट जो एक्षियल से करते हैं पैपसिनोचन से करते हैं तो वह भी हमारे ग्लैंट सी कलाते हैं ओके सो ग्लैंट्स क्या ग्रूप ऑफ सेल्स और टिशू जो सिक्रीट करते हैं स्पेसिफिक सबस्टेंस इन दा बॉड़ी सिक्रीट मतलब की अपने अंदर से बना करके निकालना एक सेल निकाल रहा है या बहार निकाल रहा है उसको क्या बोलते हैं सेक्रीशन दो तरिके कि हमारे ग्लैंट होता है एक होता है लिवर के पास while duct होता है और while duct की ट्यूब है Pancreas के case में डेखते हैं कि Pancreas के पास विए एक ट्यूब है तो ऐसे glands जिसके पास tube होती है उसकरम कहते हैं exokrine glands secrete करते हैं देर product किसके थूर डकट और ट्यूब ठेक है और release करते हैं product कहाँ पे site of action पे तो exogran glands mostly अपने जो product होते हैं जो chemicals होते हैं वह उसी जगह release करते हैं जहां पर उनका काम होता है यहां पर उनकी जरूरत होती है उसी जगह पर directly release करते हैं अगर endocrine gland की बात करें तो उनके पास duct और ट्यूब नहीं होती है यह अपने chemicals को अपने products को directly blood में release करते हैं और blood उनको carry करके लेके जाता है to different organs या different parts या blood उनको carry करके लेके जाता है to specific या target organs के पार ठीक है तो उनका product directly blood में release होता है और blood carry करता है उनके product को कहाँ पर target tissue के पास या organ के पास salivary gland secret करता saliva कि XVII के पज्ट लिन आपके मुह के अंदर करते हैं फॉर senza डिशेशन धायरौ-धिशन जो फ़लेट्स आपना काम करूंट सवाज हैं यहां पे एग्जोपार्ट समय करनेक आपको यहां पेग्जोपेन ग् shown वो अपना सेक्रीशन कर रहे हैं यहां पर कोई ट्यूब नहीं है यहां पर हमारी ग्लैंट्स होते हैं सीधा ब्लड के अंदर अपना जो भी सेक्रीशन होते हैं वो डाल देते हैं और ब्लड उनको कैरी करके लेके जाता है ओके नाव दा एंडोक्राइन सिस्टम इस गृूप ऐसा नहीं कि एक्जोओं स्कॉब यांचेशन का ड्रोक्राइन के पर सब्सक्रीशन के सब्सक्राइम ड्रक नियुक्त करते हैं चांद्स होते हैं जो कंट लिम कोटिन ब्रेस्ट नहीं होता वो लीए किस्वीब सिस्टमтесь इंदर जेतने भी सब्सक्राइं उस अनूप द्वो होते हैं जो control and coordination के अंदर बॉडी के डिफेंट फंक्शन के अंदर involved होते हैं ओके सो एंडोक्राइन सिस्टम क्या है हमारा इस ग्रूप अफ एंडोक्राइन ग्लैंड्स producing hormones, ओके हमारी body के अंदर सिर्फ एक ही endocrine ग्लाइड नहीं है, बहुत सारे हैं, बहुत सारे glands का जो system होता है, endocrine system, some of glands in our body have both exocrine and endocrine function, कुछ-कुछ glands हमारी body के अंदर ऐसे भी है, जिनका exocrine यह कह सकते हैं, जो exocrine वाला काम भी करते हैं, यानि कि वो chemicals बनाते हैं, और उनको through tube भी निकालते हैं, और उनके पास ऐसा भी system होता है, कि कुछ chemicals को पर यूज करते हैं, जो blood के थूरू ट्रांसपोर्ट होता है, एक्जामपल के तौर पर पैंक्रियास, पैंक्रियास जो है, वो pancreatic juice बनाता है, जो tube के थूरू डिविद्यम वाले portion के अंदर release किया जाता है, वहीं पे एक और बात करें, तो pancreas जो है, hormone release करता है, insulin, जो वो blood के अंदर, के कहते हैं, secret करते हैं, और blood फिर उसको ट्रांसपोर्ट करता है, बॉड़ी के अंदर, ऐसी हमारे के कहते हैं, तसेस और उवरी जोटे हैं, पैसरीश जो होती हैं, वो spam बनाती है, जो वाधिए जो हूँते हैं, ने इंपने, बीन ने कहते हैं, जो प्लड के तुरू जोटे है, जो ऑक्यों करता है, जोaşी है, हमारा और ब्लड फिरावल करता है, तू पेंक्र सिद्थे हैं, ऐसा gland है जो act करता है endocrine and secret करता है insulin as well as exocrine और secret करता है pancreatic juice test is release करते है testosterone which is endocrine function और sperm which is exocrine function ठीक है इसको थोड़ा सा उपर कर देते हैं ovary release करते है estrogen endocrine and ova which is exocrine function of the ovary ओके जी बहुत खूब और यह आपके सामने यहाँ पर देख रहे हैं यह सारे कि सारे जो gland से आपकी बॉड़ी में देखने को मिलते हैं कौन-कौन से gland से यहाँ पर भी ऐसी comparative के कहते हैं इमेज दे रखाए बट independently उसको यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं सबसे पहला gland है हमारा असल में hypothalamus ने हमारी body का एक तरीके से कह सकते हैं मतलब सबसे main gland है ठीक है headmaster gland है यह जो hormone secret करता है वो pituitry के पास जाते हैं जैसे कि अगर मैं इस इमेज को जूम करके दिखाऊं सिर्फ इस वाली और नीचे जो आप लोगों को ब्ली वाला पॉशन देख रहा है इस हमारा pituitry portion so hypothalamus जो hormone release करता है वो pituitry के पास जाते हैं और pituitry को बोलते हैं कि आप जैसे example के तौर पे आपके पिंसिपल है प्रिंसिपल ने आपके कि भाया देखिए आपको class में कल कंड़क करवाना है क्या test तो टीचर ने आप लोगों को आ करके बोला कि हाँ भाया जी आप लोगों का क्या होने वाला है कल test होने वाला है ठीक है जैकल exam कहलो जो भी कहलो क्योंकि exam की decide वगरा जो भी है सब कुछ कौन करता है पिंसिपल करत को और रेस्ट अफ्लाइंस सो हाइप हॉथाप ग्रटे वोल यह हॉर्मों रिलीज करता और वह हाइडंस के इ मैं यहां पर देखने वाले हैं मैं भी दिखाता हूं कि कौन-कौन से हो निवाप हॉर्मों करता है और क्या इमेज़ को मज़रे छोटा कर देते हैं ताकि आप लोग सारी चीज़ें यहां पर देख लें हां जी ओके इतना इस फाइन देख रहा है सब कुछ ठीक है इसको रोकना आप इसको बोल देंगे कि हाँ नहीं कि तुम रिलीस करते रहो करते रहो करते रहो होते हैं दोनों तरीके के होते हैं जो बोलें कि तुम यह काम कराऊ और बोलते हैं तुम यह काम रोखो तो जायर सी बात है कि अगर दूसरे ग्लैंड को जैसे कि अब प्रिंसपल ने बोला टीचर को कि आपको इस तारिक से लेकर के टेस्ट शुरू करने एक स्टूडेंट को को बोलेंगे क्या इस द hypothता टेस्ट खतम हो जाएंगे तो जो से हर्मोन करवा पड़ेंगे जो पीट्यूट्रो के हर्मोन का रोग दीजिए और … क्योंकि दूसरे organs को और कंट्रोल करता है तो पिट्यूट्री को भी दो तरीकी के हर्मोन करने पड़ते हैं डाट इस रिलीजिंग हर्मोन और इनुबेटिंग हर्मोन क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर पिट्यूट्री के लिए जाधा होर्मोन सिक्रीट होते हैं तो उनकी विज़े से हमारी बौडी के इंदर बहुत होती है ठेक है सो होता है यह करता और निबिटिंग के क्या है, midbrain में present होता है, जो brain कम लोगों ने structure पड़ता, उसके अंदर midbrain में present होता है, control करता है, secretion of pituitary gland, तो pituitary gland की सारी secretion को hypothalemes control करता है, deficiency leads to improper functioning of pituitary, जाईर से बात है कि pituitary के function को control कर रहा है, तो अगर यह नहीं होगा यह इसके hormones वगर अच्छे से नहीं होगे तो पीट्यूट्री का जो function वो भी खराब हो जाएगा ओके यहाप एक बड़ा image है बटा बिरुग जाईए अब जैसे यहाँ पर आप देखेंगे इस image को तो यहाँ पर आपको इमेज दिख रही अच्छे तरीके से इस image में आप लोगों को बहुत सरे hormones दिख रहे हैं ठीक है रिलीजिंग और इनिबिटिंग हॉर्मोन जैसे कि थायरोट्रॉपिन रिलीजिंग हॉर्मोन यह पिट्यूट्री को जा करके बोलता है कि आप क्या करें थायरोट्रॉपिन स्टिमिलेटिंग हॉर्मोन तो चाहें JOHN अब भी थायरोट्रॉपिन हर्मोन जो ह है हमारा जाएगा किसके पास थायरोट्रॉपिन के पास जाएगा ठीक है यह बाला o ओर मेरे ऐद नहीं करना है मैंने इस प्रलीजिंगु सो अ-पीक्र के पास जाएगा और यह growth hormones release करवाएगा तो वह हमारे बोन्स के पास जाएंगे मसल्स के पास जाएंगे और उनकी growth करवाएंगे एक और ग्जामपल गॉनाटोट्रॉपिन रिलीजिंग हॉर्मोन तो यह हमारा क्या करता है हमारे पिट्यूट्र से रिरीज़ करवाता है फॉलिकल हॉर्मोन जाते है कि इंटेस्टेश के पास और और उवरी के पास और वहाँसे करवाते हैं त्रेस्ट्यू defens को दिये घ्भर रोखने का सिंगल आ तो इसन्ने स्टुडेंस को दिये अगर कि बात करें तो यहां पर देखें पेटूटरी जो होता है बहुत सारे होर्मन ग्लीज करता है यहां पर मैंने सर्फ एक का एक्जामपल लिखा है पिटूटरी सिर्फ क्या कहते हैं मतलब ग्रोथ होर्मन रिलीज नहीं करता यह प्रोलक्तिन भी और अडिनो कॉटिको ग्रोथ ओनली डेफिशंची लीज तो शॉर्ट हाइट एक्शस सेक्रीशन लीज तू क्या कहते हैं जाइंट हाइट ठेक है तो पिटूटरी के जो मेंली हॉर्मन होते हैं अगर आप देखेंगे पीछे की तरफ तो यह डिफरेंट और इंस पर जाके वर्क करते हैं बड़ कि हमारे टेस्ट के पास जाता है प्रोलेक्टिंग देखेंगे तो इन मैमरी ग्लैंड के पास जाता है ठीक है एडिन को ट्रॉपिक देखें तो एडिनल ग्लैंड के पास जाता है ओके सारे के सारे जो हॉर्मन सेना पिटूटरी के किसी ना किसी स्पेसिफिक और्गन को टा बाकी के जो सारे के सारे होर्मन्स होते हैं वो पहले उस ग्लैंड के पास जाएंगे यानि कि थायरोड के पास जाएंगे थायरोड को बोलेंगे कि आप थायरोक्सिन सिक्रीट करिए और फिर थायरोक्सिन चेंज लेके आएगा एक बढ़ इसको फिर से समझाता हूं में कि पिट्यूट्री के जो मेंली हर्मोन्स होते हैं उनका कैसा फंक्षन है जैसे कि यह भई हाइपो थैलमस ने हर्मोन रिलीस करा कौन साथ हमारा थायरोट्रॉपिन करके ठेक है थायरोट स्टिमिलेटिंग कहलो थायरोट और वहां से रिलीस करवाएगा क्या थायरोक्सिन अब यह थायरोक्सिन अपने जो भी फंक्षन्स परफॉर्म करने होंगे बॉड़ी के अंदर ब्रेट प्रेशर वगरा जो भी सारी चीज़े हैं उसको कंट्रोल करेगा लेकिन अगर में बात करूं पिट्यूट्री का जो करवाता है तो ग्रोथ होती है ठीक है तो पिट्यूट्री का जो यह हर्मन है इसलिए मैंने वहां पर बाकी हर्मन को स्पेसिफिकली मैंने वहां पर मैंचन नहीं किया यह चीज़ देख लेना कि अगर ग्रोथ हर्मन कम रिलीज होगा तो इंसान की हैच छोटी रहेगी यान आप देखो इस जगहा पर हमारा पीट्यूट्री आपको देख रहे हैं से आपको वाइट वाला पोष्ट वाला पॉशन ओके नव अब देखो जैसे यहां पर बोलो यहां पर सारे के सारे वह लगा रहे हैं कि कौन-कौन से हर्मन ग्रोथ हर्मन रिलीज कर रहा है थायरोड stimulating hormone इसको ध्यान से देखना thyroid stimulating hormone जो है न वो control करता है secretion of thyroid hormones thyroid के पास जाएगा thyroid gland के पास जाएगा pituitry कर देखो सारे के सारे जो hormones है न वो किसी ने किसी चीज़ के पर act कर रहे है thyroid stimulating hormone thyroid gland adenocorticotropic hormone adenyl gland melanocyte stimulating hormone melanocyte cells in skin के पास जाएंगे prolactin memory gland ठीक है follicle stimulating hormone gonads के पास लिटनाइजिंग hormone भी गोनाइट के पास यानि कि टेस्टेज़न और इसको गोनाइट कहते हैं oxytocin uterus के पास anti-diuretic kidney के पास इसका हर एक hormone किसी ना किसी specific organ को या किसी ना किसी specific gland को टार्गेट कर रहा है लेकिन growth hormone जो है वहाँ पर देखो लिखावा है जोनल हार्मोन किसी हमारे क्या कहते हैं specific gland को target नहीं करता यह simply क्या करवाता है growth को करवाता है या रोपता है ओके इसी वज़े से मैंने पिट्यूट्री के अंदरा growth hormone सिर्फ मेंचिन किया था प।े सहें इहां पर लिखाए अड़ीनव इन्रोहएपफफाइसस कां से होता है पिट्यूट्री के अगर हम बात करें तो पिट्यूट्री को अगर आपcolored देखंगे इसको Zoom कर देते हैं, Pituitory को अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो THIS portion is of Pituitory, Pituitory के अनदर 2 LOBS होते हैं, एक होता है हमारा anterior Pituitory, एक होता है Posterior Pituitory, तो Adeno Hypocyz, Adeno Hypoficis जो होता है, IT is हमारा anterior Pituitory, एन Posterior Hypoficis जो होता है, IT is known as Posterior Pituitory, तो अगर हम अडिनो हाइनो हाइप करें तो अडिनो हाइपं करें अपर ऐसे लिय्ट हार्मोन और सब रिलीज करता है और पुस्टेर फैट्यूटरी यानिके नीरो हाइपफाइस ऑक्सीटोसिन और dh या एंटीडियोटिक शॉर्मोन और वैसोप्रेसिंग को रिलीज करता है अगर एक बड़ी फिर से कनेक्शन में दिखाऊ हूं हाइपोथालेमस और पिट्यूट्रे के बीच में थाइरोड स्टिमलेटिंग हॉर्मोन यह देखो थाइरोड रिलीजिंग हॉर्मोन ठीक है इस्टिमलेट करता है थारोट्रॉपिन स्टिमलेटिंग हॉर्मोन रिलीज तो यह क्या करता है कह सकते हैं यहां पर थाइरोड स्टिमलेटिंग Soon भी लिख सकते हैं यह सकते हैं या कहNow के पास तब यहां पर प्रों धसकते हैं यहां पर बám्foot और आप नेना कोकर करतीक हॉर्मन रिलीजिंग देख लिए इसने धीन टर्मन करवा दिया टीक तो हाइफु थैलेमस्ट ने को signal भेजा पेच्ट्यूट्री ने किसको सिगनल भेजा हमारे डिफिरेंट इवाइन्ट को बेजा पेच्ट्यूट्री का सिर्फ एक हॉर्मन होता है जो कि एक जनल हॉर्मन हर किसी ग्लैंड के पास नहीं जाता डाट इस ग्रोथ हॉर्मन ठीक है इसलिए किया करते हैं हाइफ याद रखने हैं मैं सज़च्ट करूगा कि सारे नहीं भी याद रखोगे तो दो तीन याद रखना फॉर एक्जामपल के लिए ग्लोथ हॉर्मन तो पढ़ना ही पढ़ना है वह तो मैंने वैसे दिखा दिया है बट आगे भी मैंने होर्मन का नाम लोंगा तो आपको याद हो होता है इस सामने जाए आपको ग्लाइन दिख रहें डिस इस थारोड ग्लैंड ओके अब थारोड जो होता है यह मैटाबॉलिजम करवाता है किसका फैट का करभोहड़िट का और प्रोटीन्स का मैटाबॉलिजम यानि कि कार्बोहड़िट किस ने बनने हैं कितने वह अगर आयोडीन नहीं होगा तो थयरॉक्सिन का फरमेशन नहीं होता क्योंकि थारॉक्सिन का एक इंपोर्टेंट गॉम्पोर्ण स्वाइड इन तभी आप लोगने सुना होगा कि निर्मा टाटा शुद नमक देना ताटा छोड़ा बहुत चाहिए बहुत ज्यादा कम नमक वाला खाना झाहिए तो आपकी बोडी के अदर थारोक्सन का फोर्मेशन नहीं होगा तो आपकी बहुत सरी प्रोब्लम्स आ सकती हैं अभी बताता हूं कौन-कौन सी बट इसलिए लिए अरोडाइस्ट sol हम कहते हैं खाते हैं लोग जसे अंदर आइउदीन प्रजंट तो अगर आप लोग खा नहीं का तो मेटबोलिजंब नहीं होगा मेटबोलिजंब दॉट रहेगा तो आपकी बॉडि के अंदर क्या हो जाएगा गिनी तो लाइक ग्वाइटर तो गाइटर वगड़ा भी हो सकता है क्योंकि आप ले नहीं रहे हैं थारोड ग्लान को बहुत को मैं खोशिश करनी पड़ेगी महनत करनी पड़ेगी तुमारा थारोड ग्लैंड स्वेल भी कर जाता है और आपकी बॉड़ी के अंदर जो एक कार्भो हैर है कितना बॉड़ी के अंदर ग्लुकोज होगा कितना ब्लेट फ्रेशर होगा फैट जैसे हम कहते हैं कि हम लोगों को ना थारोड की प्रॉब्लम है इसलिए हम लोग मोटे हो गए है बहुत सारी लोगों से तो उनकी बॉड़ी में फैट का व्रेगडाउन नहीं होता क्यों क्योंकि उनका थारोड ग्लैंड अच्छे तरीके से फंक्शन नहीं कर अपा रहा होता तो वह मोटे हो जाते हैं ठीक है तो थारोड ग्लैंड बहुत सारी बॉड़ी के फंक्शन को कंट्रोल करता है अभी एंसका पैरग्राफ है तो वहां पर भी पढ़ाउंगा मैं इसको अब पैराफ जेके पैराफ हो जो होता है चलैंड यह सुक्त करता क्या पैरत थार्मोन जस्त पीछे घ्रवा हम्यों के सामने से यहЙमारा थाई इसके जी आप आप हैं पर देखेंगे तो आपको चार येलू पर के यहां तो ओन क् मिलीट हांUSTiben को हां जी सो एक दो तीन चार तो चार यह लोग एक जो डॉट्स आप लोगों को दिख रहें दिस पैरा थॉर्मन या परतारोड ग्लाइट यह एंबेड़िट होता हैं किसके अंदर थारोड ग्लाइट के अंदर यह रेगुलेट करता हैं कैल्शियम फॉसफेट मैटाबॉलि और फास्वेट मेटाबॉलिजम अगर पैर फार्मन का अच्छे स्ट्रिशन नहीं होगा तो आपकी बॉड़ी के अंदर जो कैल्शियम है और फास्वेट जो इसकी बैलन्स है वह खराब हो जाएगी ठीक है क्योंकि जैसे एक्जामपल के तौर पर अगर आपकी बॉड़ी के बैलन्स मेंटेंगर करके रखता है क्यों प्रत होर्मन ओके नेक्स ट्राइब जो हमारा थाइमस होर्मन और थाइमस होर्मन मोसली इम्मुनिटी के लिए इंपोर्टेंट है अपर पार्ट आप चेस्ट जो आपकी इस टर्नब होती है उसके पीछे प्रजंट होता है ये डि और आपको बोड़ी के कहते हैं कोई भी बिमारी होगी तो इससे अच्छे से फाइट नहीं कर पाएंगे डवलो बीसी तो एक तरीके से डबलो बीसी की ग्रोथ और डवलोप्मेंट के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है हमारा थैमस हॉर्मोन थैमस एक ऐसा हॉर्मोन है ज जिसका साइज ठीक है जिसका साइज जो होता है वह डिक्रीज करता है विद एज जैसे जैसे हम बड़े होते रहते हैं वैसे वैसे थैमस का जो साइज है वह डिक्रीज करता रहता है तो थैमस इस ओनली ग्लैंट जिसका साइज डिक्रीज करता है विदेज ओके अब एडिन है और दोनों किड्Nी के ऊपर एक एक होते हैं ठीक है यह और देखो गला से हुर्मॉन фख करते हैं जिसको भी खहते है अब अबव किड्नी का लोकेशन है यह देखो रेगुलेशन ऑफ ब्लड प्रेशर हार्ट बीट कार्बो हाइड मेटाबॉलिजम ड्यूरिंग एमर्जनसी इसको एमर्जनसी ग्लैंड भी बोलते हैं ठीक है एमर्जनसी ग्लैंड भी बोलते हैं और एडिनलीन को हम लोग करता है energy to fight and respond आपकी पीछे चानक से कुत्ता पढ़ गया आप बहुत तेज भाग रहे हैं आपकी किसे से लड़ाई होगी आपने उसको क्या करते हैं बहुत गुस्से मां करके मार दिया तो उस दुरान जो होता है एक पावर होर्मन जो रश होर्मन होता है कि हाँ इस जिनका ट्रांसपोर्ट हर से में अच्छे तरीके से होता है हमारे हर सेल को के कहते हैं एनरजी मिलती है बहुत जादा तो हम अच्छे तरीके से रिस्वांड कर पाते हैं कब emergency situations में रिलीज होता है ठीक है और अगर यह नहीं होगा deficiency leads to improper response during emergency conditions एनिक अगर आपके पीछे कुता पढ़ गया उसने में अगर अगर नहीं हुआ तो आपका हुजाएगा काम खारा कुता को काट खाएगा ठीक है आप लोग ने कभी नोटिस भी क्या होगा जब कुता पीछे पर जाता है तो बहुत धिर तक भागते रहते हो पता भी नहीं लगता और बहुत तेज भाग जा याने कि इसके पास exocrine as well as endocrine function दोनों है insulin को release करता है किसमें ब्लड में pancreatic juice को release करता है किसमें intestine के अंदर किसके थुरू pancreatic tube के थुरू या minimal levels ज़्यादा काम हो गए हैं तो pancreas एक और hormone release करता टातस्य लूकाँगन कि लुकाइगन तो यह लूकाँगन क्या करता है यह यह ग्लाइकोजन को कनवर्ट करता है किसमें वापिस से ग्लुकोज में यह ग्लाइकोजन को वापिस से कनवर्ट करता है किसके अंदर शुगर में और ब्लड का शुगर लेवल बढ़ा देता है ठीक है इंसुलिन का क्या काम है यह शुगर को कनवर्ट करके यह ग्लुकोज को को मेंटेन करता है अगर हमारी बॉड़ी के अंदर पैंक्रियस से इंसुलिन सिक्रीट नहीं होगा तो ब्लड के अंदर बहुत जादा शूगर बढ़ जाएगा और उस कंडिशन को कहते हैं डायबेटीज ठीक है तो डायबेटीज मीठा खाने से तो मतलब कह सकते हैं शूगर ठीक है अगर पैंक्रियस फंक्शन नहीं कर पा रहा है तो आपको जाहिड सी बात है ग्लुकोज इंटेक जो है उसको कम करना पड़ेगा ठीक है जी चालिए फिर है टेस्ट इस भी हमारी पैंक्रियस की तरह एक हेट्रोक्राइन ग्रैंड है जो स्पर्म रिलीज करती है और करती है टेस्टोस्यरहण टेस्टोस्यरहण का फंक्शन आपको पता है डिव्याप्मेंट सेकन्रेृ साट्रोक्रग से केक और अगर यह नहीं होगा तो सेकेंटर करेक्टर्स हो है वो डव लब नहीं होगे कहां पर लोर एब्डॉमेंईरिया में आप क्या सकते हैं इसेक्शुला और रिलीज नहीं होगा नाहीं एग फॉर्मेशन भी नहीं होगा ठीके और यहाँ पेскомा फॉर्मेशन भी नहीं होगा स्पन भी नहीं बनेगा अगस टेस्टोस्टोन का रिलीज नहीं होता यह भी आड़ कर सकते हो बस सिंपल सी कहानी है ठीक है अच्छा अब देखो कोई भी अगर हॉर्मन रिलीज हो रहा है तो हॉर्मन का स्पेसिफिक कॉंटिटीज में रिलीज होना ही जरूरी है अगर हॉर्मन बहुत दिक्कत है कम रिलीज हो रहे हैं तो भी दिक्कत है जैसे कि देफिशन्सी इंसुलीन से क्या होगा रिजल्ट इन डाइबेटीज लेकिन अकर इंसुलीन बहुत जादा रिलीज हो जाता है तो ग्लाइकोजन कर देगा और हम लोगों के पास एनरजी बचेगे नी और इस होना चाहिए जो हॉर्मोन के सिक्रीशन को और इनिवीशन को कंट्रोल करें तभी हमारा हाइपोथेलमेस स्टिमुलेटिंग हॉर्मोन और इनिवीटिंग हॉर्मोन दोन रिलीज करता है तभी हमारा पिट्यूट्री स्टिमुलेटिंग हॉर्मोन और इनिवीटिंग हॉर्म timing and amount of hormone release by various glands समारी body के अंदर क्या कहते हैं feedback mechanism होता है ठीक है जो control करता है hormone का secretion और कब timing क्या है कब secret करना वो भी control करता है if sugar level in blood rise करते हैं too much cells चो होते हैं pancreas के detect करते हैं और respond करते हैं कैसे by producing and secreting more insulin in the blood ठीक है the latter will decrease sugar level तो insulin से अगर पैंसलीन पैनिक्रास अगर insulin secret कर रहा है तो वो insulin sugar levels को कम कर देगा शुगर को ग्लुकोस को glycogen में convert कर देगा जैसी level decrease हो जाएंगे तो फिर से concentration को detect कर लेंगे ठीक है the latter will decrease concentration in the blood and if blood sugar level falls to certain level secretion of insulin जो होता है pancreas से वो कम हो जाता है अपने आप ही and levels जो होते हैं वो normal हो जाते हैं तो एक feedback mechanism होना ज़रूरी है sugar levels in blood prices detected by pancreas cells synthesis of insulin blood sugar level fall or insulin stop बस जैसी फिर से मतलब stop हो गया और अब जैसे फिर से बढ़ेगा फिर से secretion हो जाएगा तो हर gland का यही काम होता है जैसी के करते हैं चीजे बढ़ती है है काम होती है उसको डिटैक कर लेते हैं और hypothalamus भी डिटैक करता है तो hypothalamus भेशता है से कह सकते हैं सिगनल किसके पास पेट्यूटरी के पास पेट्यूटरी से सिगनल आता है pancreas के पास और pancreas फिर उस बेसिस पे अपना function करता है ओके चालिए अब कुछ important paragraphs से 208 के अंदर दे रखे ते और में को बताने थे आप लोगों को सो वह देख लीजे यहां पर दे रखा है पहला paragraph है adrenaline का which is secreted by adrenal gland जो kidney के ओपर present होते है adrenaline जो होता है इस secreted into the blood and carried to different parts of the body the target organs of the specific tissue on which it includes act heart as a result heartbeat हो जाता है faster resulting in supply of more oxygen to our muscles the blood to digestive system and the skin is reduced ठीक है due to contraction around the small arteries इसकी in these organs so basically क्या होता है कि adrenaline जो होता है हमारा ठीक है जब action में आता है तो वो क्या करता है वो heart की तरफ जो है मतलब heart को faster beat करवाता है और basically उस वज़े से जो supply होता है oxygen को जादा होता है the blood to digestive system and skin digestive system के पास digestive system के पास और skin के पास जो होता है वो reduce हो जाता है ठीक है क्यों कि देखो अगर हम लोगों को action लेना है तो में लोगों को क्या करवाना है अगर हम लोगों को energy चाहिए तो लोगों को oxygen ज्यादा चाहिए तो heart जो हो blood pump करता है किसके पास muscles के पास digestion के उस टाइम जरूत नहीं है skin में ब्लड की जरूत नहीं है muscles के पास जान अच्छी है blood okay this diverts blood to our skeletal muscles the breathing rate also increase because of क्या कहते हैं contraction of diaphragm and ribs हमारा breathing rate भी बढ़ जाता है हम सास भी जली जली लेते हैं okay all these responses together enable करते हैं animal body to deal with the situation जो system लोग उसके साथ deal करते हैं so adrenaline क्या कर रहा है हम लोगों को एक emergency situation के लिए ready कर रहा है उस तुरान हम लोग digestion digestive system को blood ना भी मिले वैसा यहीं कि बिल्कुल ही जाता काम हो जाता है तो अगर उसके पास blood कम हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है अगर ब्लेड नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है हमें ब्लेड का चाहिए मसल्स पर चाहिए ताकि हमारी मसल्स को जादा oxygen मिले जादा oxygen मिलेगा तो जादा ड़ी आज़ोगोगोगोगोड़ totallyzn अच्छे तरीके से मूइं कर सकते हैं भाग कर सकते अपने हाथ पख्याच मूझ कर सकते हैं जो भी रिस्वांस है न ऑ होते हैं से iodized salt और enriched with iodine why it is important for us to have iodized salt in our diet iodine जो होता है it is necessary for thyroid gland to make thyroxine hormone thyroxine regulate करता है carbohydrate का metabolism protein का metabolism और fat का metabolism जैसे कि मैंने उपर बताया था and provide करता है best balance for growth iodine is essential for synthesis of thyroxine in case iodine is deficient in our diet there is possibility that we might suffer करेंगे from whiter ठेक है ग्वाइटर में क्यों होता है कि हमारा जो थारोड ग्लैंड होता है वो स्वाल कर जाता है ठेक है दूसरा दूसरा हो दूसरा एक्जांपल दे रखा है किसका दूसरा ग्रोथ होर्मोन का sometimes we came across people who are either very short ठेक है और extremely giants have you ever wondered how this happens so growth hormone is one of the hormone जोसके फिर्ट्री सिक्रेट करता है ठेक है तो अगर ग्रोथ हर्मोन ज्यादा सिर्ट होगा तो जाएंट हो जाएंगे अगर कम सिक्रेट होगा तो दौसरा हो जाएगा आज एटन नहीं इंडिकेट्स ग्रोथ होर्मोन रेगुलेट करता है ग्रोथ अब 30 यह फ्रेंड्स आज्यों अब्रोष 10 लियर्ट स्थिस्टेशन समूस्वेश फेट्रेस थी अफ्रेटी और यह सारे भी हम लोगों को कोmalवसा फोर्ग्राफ ब्रहा अप लोगों को मैना कशन्वाला वाला पैराग्राफ भी दिखा दिया मैंने आपको उनका भी बता दिया के कहते हैं एस्टोजन प्रजस्टिरों का मैंने वहां पर भी दिखा दिया अब यहां पर दे रखाए किसका इंसुलीन का जो के कहते हैं उनको अडवाइस किया गया है तो टेक लेस्ट शुगर डिएट बिकास दे आर सफरिंग दियाबटीस अधर ट्रीट्मेंट दे माइट बिटेकिंग इंजेक्शन सफ इंसुलीन इंसुलीन एक ऐसा होर्मोन है जो पैंक्रियस बनाता है और ब्लट के अंदर इंसुलीन का फीडबग मेकानिजम भी मैंने यहां पर आपके साथ रिसकास कर लिया है तो यह हमारी एंसुलीन की कुछ इंपॉर्टन पारग्राफ थे जो हम लोग ने अच्छे तरीके से डिसकस कर लिये है और यहां पर फाइनली हमारा जो चप्टर है वह हो जाता है पू झाल